श्री पतंजले महा मुनये नमाहा अता पंड दुस्रिया नियमा चा विचार का नरोत संतोश संतोश मंझे केवल मनाची कृतार्थता असार्थ नहीं है मनाची संतुष्ट वृत्ती असार्थ नहीं है करनाचा है कि भूगोत्तर सुधा एक ततकालीन जाला टेंपररी मनतात असा संतोश असतो असी कृतार्थता असते पंड संतोश हाजो याठिकानी भागे हाश उचिर्भुत अने पावित्र्यता याचा तून निर्मान होनारजो इंद्रिय जयाचा प्रकारे त्या द्वारा हाँ यावा लागतो संतोश मन्जे एही एक वृत्ती है अंती वृत्ती कसी तर शोच बंजे शोचिर्भुत अता अने पावित्रिय याचा मुले आउशिक आसा आउशिक आसा इंद्रिय जया इंद्रिय आवर काही तरी एक आवाका कई कंट्रोल हाई यून त्या द्वाराज जय कई संतोश तूर ती एल ती आठीकाने सांगेतले बंजे इंद्रिय आवर एक आउशिक का होई ना थोड़ा सा का होई ना जय आल्यान अंतर मानसिक संतोशान भौज ये तो आसे कि ये थे च बासुंदी जोड़ल्या वर सुधाएक संतोश योता आपन धेकर दियोन पोटा रात पिरो तो परण हां इंद्रियांचा जय आस्तो तो इंद्रियांचा जय आस्तो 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 तो इंद्रियांचा जय आस्तो तो इंद्रियांचा जय आस्तो तो इंद्रियांचा जय बालगाई चे संतोश उर्ति लाकाय लगते हाना, श्रीकंड हाना, बासुन दी हाना, मौज मजा करा अन संतुष तर हा, नाई तसा हा प्रकार नाई है, संगन्या साथी या ठीकानी थोड़ासा द्रावीडी प्राना येम करूं साहिए लेकि शवचा द्वारा, शुचिर भूत ते द्वारा इंद्रियान वर थोड़ासा जो संयमनाजा भागे तो, नियमनाजा भागे तो, आउशी कता जो जय प्राप्त तो, त्यातुन प्राप्त होना रा संतोष आस्तो, तो संतोष, पन कदा जेत आर्थबोध साला नसेल मुन या ठीकानी उधाराना द्वारा खुलासा दिला, कि इंद्रियान चा जय और इंद्रियान वर जय, या तला फरका सम्झुंगे तला पाई जय, और ही जी संतोष या ठीकाने, इंद्रियान निग्रहाद्वारा येनार समाधान, आसातरी किम्वान पक्षी मानल पाई जे, दुसर कुटल समाधान नाही, इंद्रियान निग्रहाद्वारा, इंद्रिया वर आपलाला एक वशित्व, काई अंशता का होई ना, किंचित का होई ना, थोड़ असा मानसिक, क्षनिक, कृतास्थतेचा भाग नाही असा मनतायेत, कारण, शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध हेजे पाच विशयेत, यहांच्या द्वारा मिलनारा लाब, हा सुखलाभत असला। कि संतोष द्वारा अनुत्तम असा सुखलाभ होतो, अर्थार अपलेला पंच विशयात्मक जो सुखलाभ हे, तो कै अनुत्तम सुखलाभ मनतायेत नाही। सुत्रकाराना संतोष जोपासन्याचा वेगलाच प्रकार याठिकानी सुचित कराईचाय, दिगदर्शित कराईचाय। कराना साही के संतोष खल श्रुती चा निरोधेश करता नाही है। तर सुत्रकार आस मुलीज मनतने शुत्रकार संटोचाची सिध्धी सांगताना, पलस्यृटी सांगताना, संतोचाँध भोупम अनंदला वहा करतन सुन, सं्तोचाँध अनुट्पम सुखला वहा, आसा त्ये बेचाले शाव्यास शुत्रा सांगतात। आशो, आशा प्रकारे सूत्राची थोड़ी ची प्रस्तावना दिवुना अपन सूत्रा गड़े, कि वाँ सूत्राचा हीतू कड़े, तातपर्या कड़े बोड़े भाश्यकारानी याधिकानी योगिक आशा संतोषाचा लक्षनाची स्पष्टोक्ती के लिए, मैं या ता प त्रुप्तेटेची धेकर नाही, मैं संतोष कुठला, कसला, तर त्याचा योगिक आशाचे संतोष हे वेगरास लेचा सांगितले, त्याचा लक्षनाची स्पष्टोक्ती भाश्यकारानी के लिए, संतोष रुत्तीच सर्जन करन्याचा योगात मुख्य प्रकार नसून, संतोष रुत्तीच सर्जन करन्याचा प्रकार भाश्यकार मन्ताथ। तो याठिकानी संतोष रुत्ती सर्जन करन्याचा विचार मुख्य नहीं, प्राधान्यान संतोष रुत्ती मदे रान्याचा प्रकार है। अचा प्रकार ये लक्षन करतात। मन्जेया, सपष्ट वरुनन करतात। अणि फार तात्पर यानी तैनी लक्षन करतात। फार मोठे तात्पर यानी तात्पर ये साथ लेले। हे अपले ला थोड़ा सा विचार केलातर लक्षा तेत्रा। अर्था त्यांच भाष्य साहिल्यान अंतर जाता जाता वाचस्पती मिश्रान तेज्चा और केले लिटिका तेल लगेच् स्मुती पटला वर येते वाचस्पती मिश्रान वर यति धर्माचा प्रभाव पढलासा वाटतो और या भाष्या मदे तैनी यति धर्माचा जवास गेतला। कि वादे प्रगतावस्थ संतोश्वती सांगता तास जी मन्ताईल अत्यांत प्रगताश आवस्थ्री जिमेट तुम्चा आमचे साधकावस्थे तला संतोश्थे सांगता तास वाटतो तत्व वैशारदी मदे ते मन्ताथ प्राण त्रान मात्र हेतोद्भ्या अधिकस्या अनुपादित्सा प्राण धारनेला अरला गनारे ज्यकाई साधनास्तिल त्या उढस आनि त्याप इक्षाई आधिक साधनान बद्दल आनी छासन असा तेनी थोड़ा यति धर्मा परक यति धर्मा परक आसा त्याटिक आनी खुलासा के लेला है भुजराजा मारतंड राजमातंड उर्ति मदे संतोश हा तुष्टिही असा तेनी मंदलेला है आनी मा योग सुधाकर कार सुधा त्याला सुड़स तुष्टि जोड़त मंदात संतोशो यथा लाभ परितुष्टिही जोकाय लाभ असेल तेचा तुष्ट राण संतुष्ट राण वार्तिक कारांच मत वाचस्पतिम प्रमाने थोड़स यति धर्मा कडे जुखलेले यति धर्मानी प्रभावी जालेले संयस्त धर्मानी प्रभावी जालेले मुणते मंदात अत्यावश्यक प्राण यात्रा दिर्वाहक विद्यमान साधना अतिरिक्त स्थिय अलिप्सा इति अर्थ हा अनिच्छा प्राणधारने प्रेक्षा अतिरिक्त जेकाय असेल त्या बुद्दल अलिप्सास न अनिच्छास न असे तेनी संतोश असार्थ के सूर्य पुराना नुसार अंगे बाराव अध्याई तुम्हे उहडला त्याथिकान इधा अक्रावय अश्लोका मदी तुमहल आसी दिसेल यद रुच्छाल आप संतोष्ठ संतोष इति पठ्थ्यते पठ्थ्यते यद्रुच्छा लाब संतुष्ठा यद्रुच्छे न जे काई मिलेल त्यानी त्याचा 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 त् तुष्टी मान्न, तुष्टी वृत्ती नर्हान, तुष्टी चा वृत्ती नर्दगन, त्याला तेनी संतोष मंटलेले, गुर्मपुराना मदे, उत्तरकंडा मदे, दुसरा अध्याय अने 27 अवाशलोक, यद्रुच्छाला बदो विक्तम, अलपं सो भवेत इती, प्राशस संतोष सुखलक्षनम, यद्रुच्छा लाब, यद्रुच्छे ने मिलना रहा है, तक संतुष्ट रहान, आसा अर्था के लेला है, दर्शनो प्रिंश्रावन देश्टा असा अर्था के लेला है, पहला अध्याय यानी 4-5 सहा से 3 कंडिक आयत्या ठीकानी शुरुतियत, य ब्रह्मावलोक परियंतात विरक्त्या यल्लभेत्प्रियम सर्वत्र विगतस नेह संतोष परमविदुः। अर्थी क्रोध नवे, तर असा बंध निर्माण होना कि वा आडख्ण हा प्रकार संभवने कुठला ही अगदी ब्रह्मलोका परियंता जरी तुमाला एकाता भोग मिलाला तरी तैचा आड़कुन्न आडख्ण हे संतोष आचा लक्षन है। याठिकाने अपने लक्ष संतोष या उर्थी चा विचार करतो है तामने मनुस्पुती चा एक वचन याठिकाने स्मर्त। मनुन संतोष सुख आने असंतोष दुख याचा संमंध सांताना मतलेलै संतोष परमास्या या सुखार्थी संयतो भवेत संतोष मूलं ही सुखं दुख मूलं विपर्य यहा। सुथा अध्याए बारा वाशलोग मनु मन्तात कि लाबलेलै अगोष्टी सुख मानन आने संयत रहान सुखार्थीला योग्याए जो सुखे चुए ताला हेज योग्याए लाबलेलै अगोष्टी सुख मानन कारण सुक हे संतो्ष मूलक अस्त तर दुख हे तड़ा भाव मूलक अस्त अर्थात संतोष मैं जे सूकória अने संतोष आभाव मैं जे दुख है आस मनलस्रुति वहने बंध लेलan राशा प्रकारे शास्त्रात ले काई वचनान द्वारा अपन संतोश या वृत्ती चे या नियमाचे काई पईलू वगनाचा प्रेद्न केला संतोश या मुख्यार्थ आसा याधी काई करावा लागतो एकुण या सगयाचा अपन संकरीत प्रेद्ने विचार केलातर संकलना थूनमास आर्थ प्राप्त उतों कि प्राप्त परिस्यती मदे अक्षोब्ध्य रहन प्राप्त परिस्यती 2.0 तेशा मदे अक्षोब्ध रहन खुब्धन होता शांत वृत्तिनता रहन आणि पुणा समाधाने रहना आता तो संतोष है, असंतोष हात तुरूशने ला वाडव हुतू, मान असंतोष असेल प्रूशनावाड ते नहीं है, हवे ते हवे असवता हाँ मनोव इग्ण्यानिक भाग हेरुन योगशास्त्रकार संतोष पृत्ति सांगताथ हाँ धाला मानस संतोषासाथ भाग आता याज जर चुती जाली, तर वाचीक असंतोष संभोत होता, मानसी संतोष जर नसेल कि वाँ तिया चुती जाली असेल, तर फारकाल अपले असंतोष्ट पृत्ती चा निग्रह करता येतने, तो ताबोर तो अपले वाचे में प्रगड होता हो, आला का लक्षात। अपले वाचीक असंतोष आलाना, त्या काल न, दुसरीयाचे अपमान करन, दुसरीयाहा उद्विग्न तादेन, दुसरीयाचे iemand अमसर करन, य्जे वागेंदरीया द्वारा आपले वाचें द्वारा प्रगड होता होता, यह तिसमा derived शर करनत। आप अप्रिया कात करने होता है, क्या आपन असंद उस्ट तासलो क्या आपन दुसरी आट अपमान करतू। असंद उस्ट ता असलो तर आपन उद्विक लेखीअ निया है लेखी देन केस सच्तों हैं थेछळा मतसराय थेते हावेशी कोश्टाह बात्स पेढता है हमिली मतारा धॵर भाकी मुईल कोष्टी कश्टी कुर्स हुष्टय को दुछ परन मेरे जे लेखां अशवच आल किती-किती गोष्टी यह ताथ बगाहिए। कि अमले संतोष्ट वृत्ती नर्हान है फार महत्वाचा यह संतोष नसला कि मानुस क्षुब्ध होतो, स्फोटक बनतो, स्फोटक जाला कि तैसा पहिला अविश्कार हाथ यह वागेंद्रियार वरेतो वागेंद्रियार वरेतों तेचे उद्विग्नता ही व्यक्त भाहिला लागते और ती व्यक्त जाली कि ब्रतांचा साक्षात चूराड़ा होतास्तो मैंजी काया के आशा असंतुष्ट मान्साच वचन है नेमी कठोर अस्ता कठोर वानी ची मान्साची नेमी असंतुष्ट चास्तात मा असंतोशाचा अतिरिक्त विस्तार, हाँ शेवटी काईक स्वरूपाचा होतु, मा अकदी काईक हिमसा गड़ते, शर्रा द्वारा हिमसा गड़ते, हाथा पायांचा वापर करून हिमसा गड़ते, मा स्थेह अत्व गड़ता. अपना संदुष्ट असलो अनि ती वस्तु कोणा कड़े तर आहे मंदल्यान अंतर त्याच लक्ष नहीं त्या उडवावी का त्या कशी उडवावी अशा प्रकार स्थेयत्व सुधा अपल्या मदे येत अहिमसास तेय ब्रह्मचर्य परिग्रह त्या दृष्ट स्वरूपा मदे व्यत्व स्वरूपा मदे उबे होतात आर तात वयक्तिक स्वरूपाता संदोश हा नियम न पाल्यान अहिमसाधी यमसाधत नाहीत है आठीकानी लक्षार गेतला पाहीजे त्या मुले यमपालन काटे कोरपन जरभाईच असेल तर नियमान विशय हेलसाण चालू शकत नाही मंजे अहिमसा पालाईची असेल तर त्या साथी या नियमांगाचा स्विकार क्या है नियमांगा रुजल्या शिवाई ते पालता येत नाही है अपलाल थोड़े श्या विचारान सर्ज लक्षा देत अशा प्रकारे योगसाधकाचा संदरबात चालू शकत नहीं कि संतोषा शिवाई योगसाधना करीन संतोष हाथ एकाद रुष्टीनी सग्या योगांगाला मूल भूत है तर त्या मुले संतोषाच योगसाधकाचा संदरबातला महत्व प्राधान यहे लक्षाद गेतला पाईजे पातन जलानी संतोषाचा योगाचा उपांगा मधे समावेश करनेयाच एक कारन असा दिस्त की संतुष्ट वृत्ती शिवाई संतुष्ट वृत्ती शिवाई त्रुष्णा त्याग संभवत नाही थोड़ा सा विचार करा कि संतुष्ट वृत्ती नसेल तर त्रुष्णा जाहिल कशिवो तुरुष्णेला स्फुरं दिल जात, असंतुष्ट वृत्ति तुन तुन तुरुष्णेला स्फुरं दिल जात, तुरुष्णेला चड़वल जात, तुरुष्णेला फुगवल जात अर्थात योगा मधे वैराग्याच महत्व लक्षा देत अर्थात वैराग्या में जे तुरुष्णा त्याग और तुरुष्णा त्यागा चाटी संतुष्ट वृत्ती किती मूलगा मिये ये सहर लक्षा देत अर्था संतुष्ट वृत्ती शिवाय तुर्ष्णा त्याक संभवत नहीं मह काई दी परंपराज लगते तुर्ष्णे शिवाय बनाची शांतता नहीं बनाचा शांतते शिवाय चित्त स्थाइरे शिवाय चित्त स्थाइरे शिवाय चित्त निरोद नहीं तर निरोधा योगा चे दोन उपाय एत आणि दोन उपाय मंजे दोनी पालावे लागतात त्या ठिकानी हे किवा ते आशा प्रकारे नहीं है परियाय नहीं है तर वैराग्या साथी संतोश हे किती महत्वाच है ये सहस लक्षा देता अशाई कि भाष्यकारनी हे हेरून संतोशाचा संदरभाद बेचाली ताव्या सूत्रभाष्यात एक उधारन दिलेलै बेचाले सा सूत्रवाश्या मदे मंजे संतोष सिद्धी जाठीकानी आलाए संतोष आची फलश फलश शुरुती त्याठीकानी भाशन उद्रुत केलाए मगार तरल फार प्रसिद्ध खरातो सुवीचार है शान्ती परवाँ मदे 277 वयाध्या मदे साववाश लोके यच्चा काम सुखम लोके यच्चा दिव्यम महत सुखम त्रश्णा क्षय सुखस्य एते नारहत शोडशिम कलाम अर्था या लोकी जे कामजन्य सुखा है कामने न सर्जे थोनार जे सुखा है ते कि वह स्वर्गलोकी जे दिव्यम महन सुखा है ते त्रुष्णा नाश रूप सुखा चा सोड़ाव्या कलेशी ही बरोबरी करू शकनार नाजी अर्था संतोशा मदे त्रुष्णा त्याग अस्तो आने मुनुनस्त त्यानी संतोशाचा संधर्वा मदे त्रुष्णे बदलचा श्लोक आने सुविचाराण लेलाए अर्था त्रुष्णा ही योगाता प्रबल प्रतिपक्षिये करण का महाभारताता स्पुना आधी परवा मदे पंच्याइशावय अध्याय मदे चवतावाश लोक मुन तो फार प्रसिद्धा सवचने या दुस्ट्य या दुरुमतेर भिरियान जीर्यते जीर्यताम ताम त्रुष्णास सत्यन्ज प्राग्न्य सुखेम मैवामी पूयते हाँ विचा हाँ ही जे स्मुतिवचने ते आपन वायराग्या प्रकलना मदे पाहलेले ते मन्तात कि तुरुष्णा ही दुष्टबुधी लोकान द्वारा दुष्टरा है और त्यासा त्यागभाव हाँ कठी ने तोस त्रुष्टने सा त्याक करत जो विद्वान तो सुखान परिपूर्ण होतो अस ते वचने सुभाजी ते अधा संतोशाचा आहीमसे शी सम्मंद अपन पाहला कि वा असंतोशाचा हीमसे शी असलेला सम्मंद अपन पाहला अधा सग्ले यम अहीमसा मूलक असल्यान संतोशाचा सर्वयमांशी सम्मंद अन्वयान प्रस्थापी थोतो यही गणिती वास्तवी कता है यह गणिते, साध गणिते अधा आपन पाहला कि अहीमसेला मूल संतोशे संतोशाचुन अहीमसा जो पासली जाते हे आपन याधिकानी सोपपत्तिकत हाँ पाहिल और आपन पूर्वी यम प्रकरना मद्याच पाहिला कि आहीमसा ही हाजो यम है तो इतर यमानना मूल भूते मूल आधार है अहीमसे मुले सत्य, अहीमसे मुले ब्रह्मचरी, अहीमसे मुले अपरिग्रह सात्त, किम्भवना अहीमसे ची व्यापकताचे, त्या सगले व्यापकताचे, अहीमसा वर्धिष्णु झाली की सत्य, त्याही पेक्षा वर्धिष्णु झाली की ब्रह्मचरी आशाप्रकरे अहिमसा ही रती चा पावला सर के हथी रती चा पावला मधे इतर शगलया प्राणЕТ ची पावल की फव्याप्त शता हत ताहस अहिमसे परणन आपन पहिल fled तर यादिकानी जारते आपना अस पाहिला उपपपत्ति कधा पाहिला कि अहीमसे ला संतोष हा मूला धारे तर गणीत तहा असा सिद्ध होत की सत्याला सुझा संतोश हवे, ब्रह्मचरी आला संतोश हवे, अस्ते आला ब्रह्मचरी संतोश हवे, आपरी ग्रहाला संतोश हवे आहमसा वर्धिष्ण की सत्यू cracking पैक्ष्ण वर्धिष्ण की कि ब्रह्मचरी अशाप्ट कारे आपन तो विचारपाए। की आहमसा ही सर्व मूलकृत की ता की भछनलक्षाताला सेल की आहमसा हात्ती चा पौफला अरती ही है। आउल हाव्ल, की व्याप्त होता थ। तस आहीम्ી था वर्णळ अपन पाहेला। तर याधिकानी जार है आपन आउस पाहायला। व्याप्ति कदहां पाहेला girls saint रेसंתोश हा मूला धार हैं तर गणित ताहा आँसस इद्ध होत की सत्याला शुदा शांतोश है ब्रह्मचर याला संतोष हवे, अस्ते याला ब्रह्मचर संतोष हवे, आपरी गढ़ाला संतोष हवे त्या मुले संतोषाच मूल यकिती जबर्दस्त है, हे या ठीकानी लक्षादेत आथा संतोषाच वैराज्याशी आपन संबंद पायलाच संतोश नसेल तर वैराग्य बाणोणार अरस नहीं संतोश अशिवाय तृष्णा त्यात संभवात अस नहीं तसा संतोश अचा अभभयासाशी संबन्दाः अभभयास याचा जो शास्त्रा तांत्री करते है तो चित्त स्थईर्या साथी केलेला प्रयत्न अनि त्या मदे स्थिती संपादन, चित्ता चा स्थैरिया मदे स्थिती संपादन, त्या साठी होनारा प्रयत न मंजे अभ्यास असा शास्त्राने सांगितलः आता संतोश वुत्ती असल्या खेरीज चित्ता चा भरकट न्याचा धर्मावर अंकुष ठेवता येल का शक्यास नहीं जर चित्ता मदे संतोश नसेल तर चित्ता ये भरकट नारत मिजे संतुष्ट चित्त मानुसत, शान्त चित्त असुशक्तो, शान्त चित्त आलाच निर्वलै चित्त प्राप्त होतो, आणि तीच स्थिती, तो आणि त्यामुले अभ्याचाला संतोश, फे किती महत्वाच उपांगाए, किम्बवना आंगाए अशा तरने संतोशाचा अभ्याचाची असलेला संबंध ही अपलेला स्पष्ट दिस्तो, आथा संतोशाचा अभ्याचाची संबंध पाहला, आथा संतोशाचा तोड़ा तपाची संबंध भूया, जोग साधने अमधे तप किती मूलगामी है, किती महत्वाच उपांगाए, तर ता संतोशाचा तपाशी आसलेला संबंदध पाहू या तो धи खरक पा उन खालेलाई कि अपन हा महत्वाचा भाग पाईला कि योग सदाखां चल्थि अपण योगेत रां Harvard चल्थिप्याध प्रकस्तो अने मुख्य पर्खा कि योगी जन योग सादक थे तपा मदे ये परवरुत होता कि आप भावेत ते संतोष मूलग तेन studio भावेत अन्यथा नाही अर्था संतोषा थे तपास असलेला संबन्ध पहूं धालेला ऐसा अर्था तो पुना सांगर दा मंझे समस्त योगी क्तप हे संतोष जन्य असाव लागत अस सिध्धान्त वजा मनता हैता योगेतरांच जब संतोषाचा अभावान प्रवर्तमान होता हाँ फरक लक्षाद गेतला पाईजे योगेतरांच तप हे संतोषाचा अभावान प्रवर्तमान होता आणि योग्याच योग साधकाच तप ये संतोशातुन प्रवृत्त भायला पाईजे योगीक तपाच आपन विचार हा थोड़ा सा पूर्वी उपोध्यात प्रकरना मदे केला हुआ पूर्वी आपन तपाच विचार करता थीक यह अ रता त्या मुझेद संतोशाता तपाच असलेरा सम्मंध ही आतिकानी लक्षा देतौ तपाचा स््वाध्याईसे सुधाएक सम्मंध है योग्याचा योगिक स्वाध्याय हा संतोष मूलक अस्तो यही आपन सुरुवातेला पाहिला योगिक इश्वरबन धान ही यह संतोष जन्य अस्त है आपना अत्ताच पाहिला संतोष जन्य अस्त है यही आठिकानी लक्षा गेता है असे भक्ती रहस्त्या मारे यही आठिकानी काई महंटले ते तुम्हाला संतोष अंगला भाशे संतोष अरताधा भाग माराथि मले तुम्हाला आपतास संत लाए तो यह आसए की योगा प्रक्टिशनर अंटेंस इंतो रोल्म अपम इश्वरबन धान वर्शिप अवग्हाद विध कॉंटमेंट अब नेवर विध इस कॉंटन अर दिसहार्टने नस् thus the contentment is causal for a practitioner of yoga but what is cause at the beginning becomes the effect in multitude because Ishvara Prindhana confers on the yoga practitioner who now becomes a yogi, a fortified self-blossoming contentment which requires no cultivation thereafter and that Ishvara Prindhana dhwara svabhavik santosha prafulit ho to and santosha chi jo pasna ha paurusha prayatna so as to that la to some push tato does this is effectual contentment the causal contentment and effectual contentment yeah we see yeah he can happen to our which are byla yeah he can't even want sri krishna answer you get like vajan te smartha santushtaha satatam yogi yatatma dhudanishcaya mayyarpita mano buddhir yomad bhakt samepriyaha he santosha chi parakashtha and parakashthe cha santosha tkai milta hai saangitla and so as to that the se onde he is santosha vrutti and ishvara arpana vidhi rup ishvara apanidhán and bhakt and bhagwanta cha svagat sa svikar bhagwanta cha bhakti cha sandar baad svagat sa svikar so he is and a surek sangam ya shloka ma dhi hai आता संतोश्वृत्ती ही चित्ताची एक अचलावस्था आहे चित्ताची समतावस्था है हे मनोविज्ञान गीते मदे स्पष्ट निर्देशिदे भग्वन्त बारावा अध्या मदे एकुणिसावेशलोकात फंचाथ तुल्यनिंदा सुधीर मवनी संतुष्टो ये नके नचित्च अनिके तस्थिरमती भक्तिमान में प्रियो नरहा या ठीकानी मवनी पदाचा अर्थ इश्वर विशेयक मननशील असा जो अस्तो तो खर्या अर्थन मवनी कारण इश्वरा बद्दल बोलन असा साधुसंत सांगतात कि इश्वरा बद्दल परिपूरन बोलन जेका असेल भग्वनता बदल पूलन बोलन जेका असेल परिपूरन असा न्याय देनार बोलन जेकाई भक्तव्य असेल ते मंजे मौन मौना तत्स समग्रस अनि साग्रसांत अस वर्णम करता है तसता तर याधिकानी संतुष्ट है ये पत आलेले तैची व्यापती याश्लोकामार अपलास पष्टकलते आसो तो संतुष्टात्स असद्धा योगिक आनि योगेतर असे वुर्तिभेच संभोता योगेतरानी भोगलाल सा ठेवु नए मनुन धर्मशास्त्र कि वाद सुसंष्टु धर्मप्रिय मान्चाला ये का योग यासेल च्रेय यासेल त्या साथी संतोष्वृत्ती ही उपदेशित करतात् पण योगसादकाला प्राप्त भोगामदे संतुष्ट राहून योगमारगा च्रमन येत नाही ये धर्मशास्त्र जे सांकत जे आहे त्या संतुष्ट राहा और ये जर्वृत्ती याठिकानी केवल धरली तर योगमारगा मदे प्रगती होनार नाही तर याला योगसादकाला मॉडरेशन जाला मन्तात मर्यादीत पनाजो मन्तात त्याचा सहवाच चाल करावे लागते संतोष्ट मस्त ले पाथवे तो एसेटिसिजम तुछ अन एसेटिसिजम वोड़ बी पॉजिटिव और नाट नेगेटिव मुझे आहे त्यात संतुष्ट रहा याला स्तीमी तर था योगसादकाचा बापती त्याला पुढेजाओन असे मंतला पाईजे कि आणखी नहीं कमी भोगान मधे कमी उपभोगान मधे संतुष्ट रहा याला पाईजे हैं वहीं आज दर योगसादक महिना काथी हजार उपयाद दर तो संतुष्ट असेल तला संतुष्ट रहा याला स्ता प्रकार तुझा चित्ताच संयमन कर क्या शी संस्कूती घड़ो कि तुला हजारा चाज आगी आठ्ष्य रुपयाद सं तर योगसाथा काला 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 त शेवटी योगांग आशो, उपांग आशो, ते सर्व अभ्यास वैराग्य या राजमार्गाला मिलनारे गल्याबोल असावेच लागतात। अनि ते गल्याबोल आहेत कि नाही हे डोलस पन साधकाला पहाव लागता। योगाश कुठलाई अंग आशो, उपांग आशो, ते अनुष्ठान करताना, साधना करताना, ते त्या महामार्गाशे गल्याबोल आहेत कि नाही हे तैने डोलस पने पहले पाईजे। मुझे योगांग योगोपांग अनुष्ठाना मधे या गुष्ठी ताला डोलस पने हे रून आपली साधना योग्य दिशे नी आहे कि नहीं हे तपासता ये त। so yogic santosya is not a negative passivity to experience by way of remaining inactive, which can happen by helplessness and hopelessness. बट इस पॉजिटिव रेफ्रेंमेंट बाय माइटी आर्म्स अगांट अगांट थर्स्टलेस्टनेस और अपन सुरुवाति लाज पाहले कि संतोष वृत्ति काय ये ते मानसाला मानुस हतब दजाला तर तो निशामर्olate रहाला भक्तो किया यातः अ थीक है आहित था समाधानिः रहुया पंड योगिक संतोष जौँ करत आहितो आसान नहीं है अरण है संतोष वृत्तिला इक खासा जी जीवर आसा और नहीं लागेखते हो शरीर निकोप पाई जे अंतक्करन लिकोप पाई जे या गोश्वती आपले लक्षात याधो लक्षाध याधो का याधो इन परसर सन्तु भॱ्ती है तो याधो परसरल्ण एक ज ही योगाधो याधो लक्षास कले लक्षाधенно नूरा नूल जगता येतना ही निर्मान करता येतना ही जोगसादकाला सन्तुष सन्तोष कि वहां सन्तुष्ट गृत्ती सड़ी जढा है काई कराईचा आशेल ते मन्जे इपना आसनप्रानायामा द्वार ये विशिष्ठ दुर्ष्टि को laam 멧्ण आसन प्रानायाम साधाना हिजी क्यों आचार विचार सद्धा तशेज पाई यत। इर्षेला पेटलेला मानुस संतुष्ट कसा असेल। इर्षेला पेटन योगसाधने मदे कुठे लागू पड़त और किती लागू पड़त नाही यहाज गणित मानाशी पक्क पाईजे। इतर सगल्या परशूट्स मदे जाला मंटील तयका ने आपलाए मनुस संतुष्ट शेवया काय होत नाही तो इतर इर्षेला कुटलीवा पकुटलीशला पेटायचे और यहां कुठल्या इर्षयला पेटू नाइए, यहां गोष्टी किती महत्वाय चाहे थे याठीकानी लक्षार घेतला पाईजे, आर्थात आचार, विचार, यहां सग्याना एक विशेश दिशा ही असाई, विशिष्ट दिशा असाई लागते, तो भाग याठीकानी लक्षा लक्षार घेतला पाईजे, आर्णी अशा प्रकारे योगाला उपयोगी कि वाँ योगांगभूत असाई संतुष्ट वृत्ति ती पेशिन मदे बानाय लागते, जीवर आसाईनी मदन सर्जीत होते, आर्णी मती अस्खलित असी संतुष्ट वृत्ति ही आसते, तो उश व आसे लख्या ग्येतला पाईजे, तो याथी काणिे आपमन संतोष्या वृत्ति चा विचार के उgrkom, नियमां चा विचार, विशिष्टा विशिष्टा योगांगभूत संतोष मुन्खा अक कि आपने ने आपन पाईला संतोष्या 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 सांग्यत लाए, कि वहाँ आदर्श वादी शास्त्रातुन सुधा संतोष वृत्ती ही सांगित लेले तेचे चे आपन योग शास्त्रात ला संतोष हाँ पड़तावन पाहला तूलना समझून गेत लेले अर्था संतोष वृत्ती ही आठिकानी केवन नियम अनुन सांगित लेल नहीं है त्याची पालग कस करता हील तैचा शर्टी साधना सुदध ही आधिकाने सांगित लेली है अनेक वार सांगित लें सन्तोश हास और अहिम्सा पाईजे सत्य पाईजर आस्ते पाईजे ब्रह्मचर्य पाईजि अपरिग्रण पाईजे शवुच पाईजे तो पाईजे स्वाध्याय पाईजे इश्रवन्धान पाईजे आसन पयाम धालना ध्यान जयप या सग्लया गोष्टी सत्संग, साधनासंग, शास्त्रसंग, आचार, विचार, आहार, विहार या सग्लया गोष्टीन द्वारा ती संतो शुरुद्ती ए साधकाला है सद्धाऱा अफ्लयामदे सर्जीत करता ये, अंगभू तशी ती आए, ती वर्धमा नहीं करता ये आशा प्रकार एक रहाने संतुष्ट रहा सांगितलने, संतुष्ट कसर रहा, ये सुध्धाश सांगितलने हाँ महत्वासा भाग आहिमसा कस पालाव, हिमसे पास उन कस निवृत्त वाव, अव भनती ही साधन प्रणाली मुन याठिकानी जे सांगितली है, ते आनन्य साधारन महत्व राकते, तस जे संतोषच जावपते ते यासाज है, केवल संतुष्ट रहा स सांगितला ने, संतुष्ट कस रहाव है संधर्वामने संतुष्ट वृत्ती ही अत्यन्त महत्वाची आहे है लक्षाद गेतला पासीD, जो साधक असंतुष्ट असेल तो क्षुप्ध है तो योगसाधना करताना न करतосьतो, योगसाधना करताना योगनिवृत्ती करतосьतो मनामदे आसलारा क्रोध, मत्सर, गिर्षा यहजा मोले मनामदे एक अशान्तावस्ता ये एक ख्षोभावस्ता ये योगाला अत्यनत विरोधी है योग साथ कानी योग करताना पहिली संबालाईजी गोश्ट कुटले आसेल तचित्ताला समाधाने शान्त संतुष्ट ठेवाव और ती उर्थी वाडभावी और योगसाधना करता ने ती कशी वाड़ेल, कशी वाड़ू शकते याठीकानी संतुष्ट अचार प्रकारे अपन संतोष या दुसर्या नियमाचा विचार याठीकानी केलेलाए यान अंतर आपन तप या तिसर्या नियमा कड़े वल नारोथ तपाचा विचार करता ना तपाचा सामाननी अर्थ काए तपाचा नियमांगातिल मरियादित अर्थ तपाचा आपन क्रिया योगात आर्थ पाहलाच तपाचा नियमातिल मरियादित जो अर्थ है तो योगे तराँँचा जे तप अस्थ ते तप, योगसाधकाँचा तप, या सग्लया गोषटिंचा विचार कराला पाईज़े, अला कलक्षाँ. तापाचा सामान्य अर्थ, तापाचा विशेश अर्थ, तापाचा नियमांगा तिल मरियादी तर्थ, योगेतरांचसय जञप, योगसाधकांचसय जब, क्रियायोगांगत घप, आससके विचार यहाठितुगाने, आपलेला कराला पाईजे. अर्था अगदी शुरुवाति लासे जांगावाश वड़ता की योगा मधे योगाचा सरवांगा मधे पांगा मधे तपाचा अनुवाई सुधाह अपलेला पहावा रागना तोस महत्वाचा भाग अत्यंत महत्वाचा भागे अधा तपाचा विशे अगदी शुरुवाति लासे जांगावाश वड़ता की स्वाभाविक प्रवरुति पासोंजर अउशता किवा पूल्ण निवरुति साधाय चे असेल निग्रह कराय चा असेल तर प्रवरुति विरुद्ध जे निग्रह चेच गर्षन होता उष्णदा निर्मान होते तपस्त स्वाभाविक प्रवरुति या उतारा प्रमाने अस्तत त्या वर घश्रु नये मनुन शारिरीक, आइंदरीक, मानसीक, बवधीक संकल्प शक्तीचा असा जो संगर्षनाचा प्रकार निग्रह चेच न होतो त्या संगर्षनाचा कालना काया वाक मनस बवधीक प्रयत नाला एक तप्तत आयेते गाडीला ब्रेक दावला की चाक गरम होते तसे तसे आपलेला या उतारावर ब्रेक लावावला लागतो स्वाभाविक प्रवरुति चा उतारावर ब्रेक लावना तैनी तप्ततत आयेते शर्राला तप्ततत आई तर्षया आश निगरहया VR शर्राओ ए वीरुद्ध मना ज वीरुद्ध बुद्धी ज विरुद्ध Elaav प्रकार दोडरा Canon अश यथोचित नामा विदाने संगर्जने में उस्ठाथा ला कीन याå वाइग्हिन ज अऊ- वरुद्ध निग्रहाचा क्रिये मदे वाक काय मन तप तहोत असल्यान त्या निग्रह क्रिये ला तप अस यथाथ नामा विधान आहे अस सुर्वतिला सांगावस वाटता तशेच काई स्वाभाविक प्रवरुत्ती आस्तात। जीवना मदले चर्ण हस्तात। त्या मदे सुधा प्रवरुत्त होने असाथी काया वाक मने अतिरिक्त शक्ती संक्रमन कलावा लागत। हाँ मैं इखादे घाटा मिचे मंदले ना ताला मागने इंजिन लवताथ कि यह दोन इंजिन लवताथ तसा हाँ चड़ाचा प्रकार अस्तो जीवना मदे चड़ चड़ाचा अस्तो त्यावला सुधा अथिरिक्त शक्ति संज शर्जन लगता तसा हाँ शर्राचा चड़ मनाचा चड़ बुद्धी चड़ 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 अपया अथिरिक्त निरमान रोटे जीएला मुल तप्यमानत्व कारणां तप्यमानत्व कारणाया만 आसे याठिकाने शुरुवातिला सांगाव सवाट ये स्टप जाजा आपने एक आर्थ जुवाए अपला शास्त्रानी तप मुनुझे सांगितला तो शब्द आनी शब्दाचा आर्थ जा गोश्टि आपन याठिकानी सम्धुविदाचा प्रयत्न केला तोड़ क्याद मंजे स्वाभाविक प्रवरुत्ती पासु निवरुत्त होन्या साथी जो निग्रह होतो त्या निग्रहाचा साधनेला अनी जा स्वाभाविक अप्रवरुत्ती अस्ता त्या मदे प्रवरुत्त होन्या साथी आतिरिक्त प्रयत्न शक्ति संक्रमन जे अस्त त तप होए अनि मुलवन्यास अत्यन्त कठीन अशी जी वस्तु है गोश्ट है कोंती ही अशी वस्तु अनि गोश्ट तपान मिलते अस कवी महन्तात त्या मागे वैग्न्यानिक सत्य केवल काव्य नई है जादिकानी योगवसिष्ठकार मन्तात तपसाईव महोग्रेण जद्धु परांत तदाप्यते तीन चार चवदा कि जे अत्यन्त प्राप्ट करने अस कठीने ते तपा द्वारा प्राप्ट होत महाभारत का सुद्धा मन्तात दुस्तर अजिंकी अस जे आये ते प्राप्ट होने आस क्यों कठीन आस अनुलंगनी ये जे सग्र्या गोष्टी तपाचा योगान साध्य होतात खरोखर तपे अत्यन्त सामर्थ्यवाने ते वन्तात महाभारतात तेरावया परवामधे एक्षे वाविसावाध्याय अठ्थाश लोक दुरान्वयम दुरत धर्षम दुरापम दुरतिक्रमम सर्वम वै तपसा प्येधि तपोही बलवत्तरम आसा काव्यमे दिशनार काव्यमे वाटनार वास्तववाधी तपाचा दर्षन महाभारत कार करून देतात अन्खीने कोचने महाभारतातले ते आठोत चौदावया परवातले एक्षे वाविसावाध्याय सत्रावा श्लोक चाटी काने ऐसा मनटे यददुरआपं, धुरामनायं, दुराधर्षं, धुरनवयं, तटसर्वं, तपसाासाध्यं, तपोही दुरतिक्रमं जेजे मुनन असाध्यासेल, अत्यंत भयंकरकेवा अत्यंत दुस्तरासेल ते सग्ल तपान साध्य होत तपाच अतिक्रमन करना खरोखरस कठीने तपाशिवाई गोष्टी या गोष्टी साध्य होत नहीत असा महाभारत कार्मन तपाचा महिमागातात यी वास्त भी कता है तपाची केवल काव्यमाईताच वल्ण नहीं है यी वास्त भी कता है पर उखरस कठीने तपाशिवाय गोष्टी या गोष्टी साध्य होत नाहीत अस महाभारत कार्मनन तपाचा महिमाघातात की वास्तवी कता है। याद कुठलियाई प्रकारे अतिश्ययोगती नहीं है, आलंकार नहीं है। अता तपक्रिये मागे, तपाचा मागे अपन वईग्णियानिक जो भाग पाहला, वईग्णियानिक सिध्धान्त पाहला, तो तसा असल्यान में, वईग्णियानिक असा दुष्टिकों तपा मागे असल्यान, तपा मही में तिल काव्य हे शाहंतावर उभ असल्यान, त्यात वाटनारी आलंकारिक अतिशय योगती, ही अतिशय योगती कि उवाँ अर्थवाद मसून तपाच यथार्थ लक्षन, लक्षन च निर्देशन हे होत अस्त, अर्थवाँ शक्ति विला से, तपाच इस activity of energy in the form of heat, उष्णता, उष्णते जा स्वरूबा मदे ही एक उर्जाय, अने ये शक्ति सामर्थ्या अनुसार, तप कोंत ही कार्य सिद्ध करू शक्त, अने मनुनच, आर्ष कवी, तपाविशय भन्ताथ, न आप्राप्यम, तपाच्क्त, किन्चित, न अप्राप्यम, तपसहा किन्चित, तपानी अप्राप्य काही, ये महाभारततल सुभाशित वजा अस वचन है, शांति पर्वा मदे 255 अध्याय मदे तेविशावा श्लोक, रामायना मदे सदा एक वचन दिस्त, तपोही परमम श्रेय अहा, तपा सरक परम श्रेय दुसर काही ने, तपे परम श्रेय आये, रामायना मदे 779 याठिकानी असमटलेल सापड़त, महाभारता मदे तप मही महा विस्त्रूते, त्याठिकाने एक स्मूति खंडे, महाभारता मदे स्मूति खंडे काई श्लोकेत, तो स्मूति खंड आसा, सरुवं एतत तपो मूलं कवयहा परिचक्षते, नहीं अतप्तम तपा मूड़ा क्रिया फलं अवाप्यते, प्रजापती, इदं सरुवं तपसई वास्रुजत प्रभु, वेदानुष यस तपसा प्रतिपेदिरे, तपसई व संसिजिन्नम फलमूलानी यानिचे, त्रिलोकान तपसः सिद्धा पश्यंती सु समाहिता, आउशदानी गदारिनी क्रियाश्च विविदास्त था, तपसई वही सिद्ध्यंती तपो मूलं ही साधनं, यद दुरापं भवेत किंचि तच्सर्व तपसो भवेत, यद दुरापं दुरामनायं दुराजःःषं दुरस्तरं सर्वं तत तपसाशक्यं तपोही दुरतिक्रमं तपसई व सुतुप्ते नडरपापाद प्रमुच्य दे तपसो भहुरूपस्य तईस्ते द्वारं प्रवर्तत था, निवृत्या वर्तमानस्य परम नास्ति सन्यास परम atac the आवम हग अपन्वन आप्णक आपसा अके हेट प्राप्तूम् देवत तोम अपी निश्चयात कि समी आफ से शंति पर्वा मधे क्षे एक श्श्था अध्याय मर्याश सब्देशनल अश्णापरखार्ख से स्लो पत महाबारतकार मनतात कवी रुषी द्रष्टे विश्वाचे मूल सगल सतपस मानतात। आणि मूड अशे जे अतप्त राहून क्रिया फलाला मुक्तात सर्वशक्तिमान असा जो प्रजापती त्याना सुदा तपो बलानच ही सगेद रुष्यमान सुरुष्टी ही बनोलिये आणि रुषिनी तपानच वेद मिलवलेत विधाद्यान अन्न फल गंद मुल तपानच सुरुष्ट केली तैंची सुरुजन केला तर एकांत योग सिध्ध तपानच त्रहिलोक्य पहतात दगांत योग सिध्ध एकांता म mathematically योगिहाराहून तपाद्वारस त्रहिलोक्य पहतात तो दुश्प्राप्य आवश आहे, ते सग तपस्यन सुलब होत, तपस्यन प्राप्त होत, तसमा तप्त फे दुरतिक्रम है, तेस आतिक्रमन गरदायेत नहीं, तपाद्वारा सुतप्त होन, मनुष्य हाँ पाप विमोचित होतो, तपस्य जी अने गरूपैत, आने भिन्द भिन्द मारगान, मानुस्त्यात प्रोरुत्त होतो, वैशेही काला अनशन हे उत्तम तपे, वैशेही काला विश्यान मागेचो जातो, जनसामान्य त्याला अनशन हे उत्तम तपे, आने सन्याचा हुन परम तप नाही, अनशना हुन परमत अपना ही तपस्येनस देवदाना श्रेष्ठत्व पराप्त जालेला है तपस्येनस त्याना देवत्व आलेला है अशा प्रकारे महाभारता मदे या स्मृतिखंडा मदे तपस्ये जा महीमा गायला है हाके वर अर्थवाद नहीं तही वास्ता होता है महाबारदा मदले हिजे श्लोक अपन पाहिले मुरति खंड पाहिला त्या तपाचा मुक्त कंठान महिमाए अनि त्या मदे अत्ता साहिले प्रमाने काव्य स्वाभाविक आलंकारित्व जरी असले तरी त्या तपस्येचा विविदपाईशने विश्वाचा मुलाशी तप आहे, हे वैज्ञानिक दुर्ष्टीन पहताई शाष्वत सत्याई विश्वाचा मुलाशी तप आहे आसे जे मंदल, तैचा मुलाशी तप आसे शाष्वत सत्याई तप येक अच्छा तपाद्वारा हा सगताच शक्ति विलास होन विश्व निर्मीती होते या ठीकान आसा संगा वस वाटता यूदिवर्स येवन इस मिटिरियल अस्पेक्ट इस स्पोर्ट अफ एनर्जी शक्ति विलास जाला मनतात ये विश्व अच्छ तपाद्व शक्ति विलास है तप और तपस is a force or a process that creates energy therefore it is शक्ति सर्जका तपस is a reactor it is a शक्ति सर्जका it creates engenders energy the universe therefore is a sport of energy which results in by fusion of energy for material manifestation and that fusion is caused by tapas असे ए की अपल्या मदेजो काम है जीवराशी मदेजो काम है जाला इसायर समंता the desire called काम और इच्छ is the one that constitutes tapas तपसाचा हम आगे अशापरकर शीच्छा तीवराशी शीच्छाचते तीवराशी कामनासते तपाला ही गती मेलते and therefore the action of fusion of energy takes place does the tapas as a reactor manifests the universe the cosmos is outcome of such tapas of higher spirit heat is a main form of energy behind structure of cosmos the desire generates heat as a law of physics which also governs the law of physics in manifestation of cosmos आसे त्या मोले काम और इच्छा या मोले तपाला प्रवरूत्ती मिलते and त्याचा तून तपाचा शक्ति विलास शक्ति सर्जन होते अमनुन या त्याचा या संदर्पा मधे आसा है कि आपल्या मधे इच्छा कामना दिर्माध जाले कि आपल्या मधे कायत्री कि निष्ठा ये तप करावास वारत दुर्दम्य इच्छा अशेल तम आनोस पचाड लाजात। आने पचाड़ून तप होतास्त। तां तुम जामजा इच्छे मुले काई तप घरता आणी तपा मुले काई गोष्टी घरताथ अमानवी अति मानवी गोष्टी घरताथ विश्वाच्या बत्ति सुधधात हसते लMusic आटीकाने इच्छानी कामन आश्टे ती परबेस्टी सत्ते च्यांसते यादि कानि तैत्रिय ब्रह्म्म वल्ली मदली कंडी काठ्वते सो अकामयत त्यानी इच्छा केली तो परमात्मा सो अकामयत बहुस्याम प्रजाये एती मी अनेक भाव तपो तप्यत सतपस तप्त्वा इदं सर्वं अस्रुजन यदीदं किम्च अस तैत्रियोपनिश्रा मदे मंदलेले ब्रह्मा अनन्द वल्ली मदे मंदलेले आरतात विश्वाचा निर्मिती मागे परब्रह्माची कामना इच्छा आस्ते आनि तैचा मुले विश्वाची निर्मिती होते तोड़तातार पन या जाला सोलर सिस्टीम मनतात तर त्याचेकट दर अपन पाहिला सवूर माला सूर्य माला तर ही सगल सूर्य माला सूर्य पासुर निर्मान जाली अर्थात उष्णदे पासुर निर्मान जाली हे जे या सवरस रुष्टी मदे सूक्षमा है स्थूल आहे जे काई रसकाई आहे जे जे काई आहे ती सगल सगली सवरस शक्तिये आने सूर्य ये प्रचंड अनो भट्टिये ते आज सांगाई जे कारण नहीं मंजे त्या ती एक सूर्य ये एक ती तपस्तिया है सूर्य है तपाच तपाच जे जाला मैनिफेस्टेशन मनता तसा है अनि तेशा तो नहीं सगली सवरस रुष्टी निर्मान जाले तर आशा प्रकारे आपल्या तपाच द्वारा काही तरी विधायक अस घडल पाई जे आन आशा प्रकारे तपाच अहा विज्ञाना चा स्तरा वरुन जर विचार केला तरी आपला लक्षा देता कि सग्या सुष्टी चा मुळाशी है तपस है तसच धर्मशास्त्रा मरे तपाच द्वारा तपाची जी उष्णता आस्ते त्या उष्णते द्वारा पाप धूतली गली जाताथ अशा मंड़ है तपन शुध्धाने घष्टी चा सुद्धिक्राना चाटी त Rs 500 वस्तूय कपून आपन शुध्ध करतो अंतक कारना अला सुधा तपाच द्वारा तपून अंतक करना शुध्ध करता येता अशा धर्मशास्त्र संत आखना अनि आ सांग्ण्य 161 आध्यायत इसराश्लोक तपसाईव नरप पापात प्रमुच्यते, मानुसा पापातुन मुक्तो होतो कशाद्वारा सुतप्त हून, योग्या थपात द्वारा सुतप्त हून, तो आपले पापराशिन चा सुधा नाश करतास्तु हूत। तर अंतक्रनाच एक प्रप वेगलास्त। अंतक्रनाचे उष्ण नतार मिलते कुटल्या भट्टितुन मिलते हून, अपले अला अनतक्रनच शुद्ध करता हून, असत धर्मशास्त्राच मनने और योगा शास्त्रानी सुधात त्याला मान्यता दिलेली है। तर अशा प्रकारे आपन तपाचा विजार करनेयाचाटी विग्णानाचा या ठीकानी आधार गेतला विग्णाना द्वारसुदा समझून गेतला अणि ओडासका विज्तार करनेयाचा कारण तपाचा कसाही अर्थग्या विपत्तिशहा ग्या भावार्थग्या फलार्थग्या वाच्यार्थग्या ध्वनितार्थग्या तपाचा अतिरिक्त सामर्थ्यकार्णत सर्वशास्त्रांचा साधन प्रणाली मधे सग्ल्या उपासनांचा साधन प्रणाली मधे तपाचा एक मुखान स्विकार आहे कुठल्या ही धर्मा मधे, कुठल्या ही उपासने मधे तपाचा अस्विकार करन शक्य नहीं आनि तो केला गेलेला नाही तप कथना मधे आदर्शवाद वरकर नी दरी दिसला तरी ही तप महिमा हाथ याचा भावार्थान टत्स भरलेलाए तपाची आनि तप प्रक्रियेची कलपना मानसाला उतक्रांति वादातुन स्फुरली आसा उतक्रांति वादी मन्तो मानुस उतक्रांती वादी असा उतक्रांती वादी असा उतक्रांती वादी मन्तो पन अनादी सिध्ध वेदान मधे तपाचा तपमहीमेचा कंधगोशे मानुस उतक्रांती वादी असा उतक्रांती वादी वादी वेदान मधे तपाचा महीमेचा कंधगोशे तपमहीचा कंधगोशे वैश्विक साहित्या मधे आध्यस्थानी जो रुगवेदे आस आहित्याहसिक दृष्टी ठेवनारा मानुस मन्तो आशी आहित्याहसिक दृष्टी कोण ठेवनारी जी आये ते विश्वाचा आध्यसाहीत्या मधे रुगवेदाचा उल्लेक करता तपाचा उल्लेक आहे रुगवेदा मधे नव त्रैंशी एक या सुकता मधे अतप्ततनु तदामो अश्नुते शुरुतास इद्वहंतस्तत समाशत असमंडलेले अतप्ततनु तदामो जी आठीकन आसमंडले कि तुझा प्रिट्यर्च शरिरकष्ट सोस्थनारए बक्तानाच तुझा सामर्थ्याचा प्रत्ये येतो कश्ट न करना रिया, तप्त न करना रिया, अतप्त तनूलात, तो अनुभव येत ना ही, आस वेद द्रश्टे रुशी मन्तात रुग्वेदा मधेस धा, तपाजा स्विकारे, तपाजा महिमा गाई लेला है, अनिक पुढे, एका अजने का सूकता महते, मत्य चार तीतिस अक्रा या सूकता महते असे होन ले, कि हेरुभुन्यों कष्ट केलिया शिवाई अन्स सक्ष्यप्राप्त होत ना ही, आःथा तपा sitter कानी मंतले ले。 तपा वीशे एक प्रसिद्धार्थ, अपल्या मनामदेत का दिम्लाए कि अपल्या तप मंजे काईटरी वाटता कि वबा, काईटरी एक अमानुशी, अमानवी काईटरी कर्तृत्व करन, एक आपायर उभारान, अने एक देवस उपास करन, के सुपतत बसन, क्यो जला पंच्य काईटरी वागनी से वन मंतात, ते करन मंजे ग्रीश मरूत उतल्या माध्यान नी, कलपना करा ग्रीश परूतु है, मध्यान है, सूर्यत तरपतो है, अने आसा तो तरपतस्तान आपले लेक, मीनिट भर जुद्धा बाहर और उसता बगवत नहीं, आपले आला बाहर बगव सूर्या कड़े नहीं, बाहर बगवत नहीं, पन आशा वेला ताशा सूर्या मरे जाउन बसाईच, आनी तापले ले जमीनी ओर बसाईच, आनी चाहरी बजला पुना अगनी पेटवाईच, आपले समोर, मागे, दावी कड़े, उजवी कड़े, आने आसा काईथि अमान आसा काहिजरी करने एकाप आवर उभारान वगरे वगरे कि आप उपास ये रहान, उपास तापास करन, शर्रा ला पीडा देन, शर्रा ला ताडन करन, शर्रा चा केस उपतत बसन, आशी एक तपा बदल चे अपली कलपन आई, अर ता थे तप अशा प्रकाश तप कड़े प्रायस चित्त धर्मा मदे असेल, प्रायस चित्ता साथी आशा प्रकार से तप केला जात असेल, पन तो कई तपासा पूलनार्थ नहीं है, तप मुझे केवल तसच कही तरी आस्त असा सम्देश कारण नहीं, तपासा मुख्यार्थ, आर था विशेश ता योगा चा संदर योगी क्तप याखे, तैया था विशे अपन मण पाहिला, क्रिया योग प्रकारनी पाहिला, की जित्ता सालक्षय भोणार् नहीं, असा तुर्छत संबहलावो, योगा काहिता, अप ले नहीं है, आख लयाभ योगा थैंट है, तपासा मुख्यार्थ और आऍक योगा वास तद अनन्त तप फलम, अन्त शीतलता यास्या, तद अनन्त तप फलम अर्था चित्ताची अन्त शीतलता मुझे अन्त शीतलता मुझे अन्त करनाची शीतलता जात अस्ते तेज तपाच अनन्त फोले आनि तेज खर मुझे मुख्यार्थान तपे अलगा लक्षाथ, अंतक्रनातली शीतलताब मिलोन, असलेली टिकोन, आनी टिकोन पुना वाढ़ होन, हाजो प्रकारे त्यालाच याथिकाने मुख्यार थान, तप अस मटल गेलेलाए, तो अर्था अपने याथिकाने पानारोथ, जनसामान्यामदे अफार्ट कल्पनायत, तप मंजे काय, तर कहितरी अमानवी, अमानुष असकाहितरी कर्म करन, अमानवी, अमानुष असकाहितरी कर्म करन, मंजे अनेक दिवसान परेंत उपास करन, कहीन खान, कहन पानी वर्ज करन, पुड़े अगनी मागे अगनी उजवी कड़े अगनी डावी कड़े अगनी आशे जवल ठेवाईचे अगनी शर्ण ला तपदा करहेछ है शर्ण ला खीन करहेछ तदन माडन करहğinाormой तपन नमावी अगनी करम्यों मायोंट स्ब्सणि आंजित्य आपकायावर वह अगनी चाहत से डिवास्परियंत अशर्णि आपरोत टन वर्ज कट़े अधरze अर्था तपास तो अर्थ एक विशिष्थ दुष्टिकोना तो नसेल प्रायस्चित धर्मा मदे तो संगित लासेल प्रायस्चित अमन अशाप्रकार जिकाई तो पस्तील पंड तो तपासा मुख्यारत नाई है अपन अत्ता सवंद सुष्टिचा मुळाशित पस्त पंड पाईल और सर्जन शील ते साथी और तुमचा आमचा जीवना साथी सूर्य तलपतो सूर्य तापतो तो तुम्चा आमचा जीवना सथी तलपत अस्तो अशाप्र करे सूर्या तपा मदे सदा काईतरी विधायक अस्त अनि विधायक असायलाथ पाईजे सूर्य विभूणरु जो अपल्या मना जी रुज द Todeye, तो मुक्यार्श नुए तो गउणार तो अनि बॉंता हालाज अपने मुक्यार्द मॉता जी खुटाल तो अशो मुख्य मुद्दास आई कि अपलेला तपासा मुख्यार थकाए ऐसे योगवासिस्थया मथे पाच्छपण नौ मथे असमुंद ले न भी अनतषी तलता अनतक सीतलता अनतषीतलता यास्याद तद अननत तपफ्फलम अंभकरन शां ट्यलस आईल ешे अस्तर पेखर अनंतता पास भल अस्तर कि वा dances्त 1.2 अक्रड़ ए 63 तरा इंथर येवसें यत भोवति नान्यता इंद्रियां चासथ सेयं मिन्रियां चािन निकृह इंद्रियां चानयमान गे्छ फे vez न अन्यथा तपो भवती न अन्यथा सस्पष्ट उल्लेक महाभारता मदे रुशी करतात। अर्थात इंद्रियांचा संयम हेस्त पसुन अन्यथा तपनस्त महाभारता मदे पुना शांती परवा मदे दोंचे पन्नासा वाध्यायन मन्यथा इंद्रियांव एका ग्रम परमम तप तज्ययाय सर्वधर्मेभ्य सर्धर्म पर उच्चते मन अन्य इंद्रियांची एकागरता साध्यकलन हेज तपे हेज मुठ तपे अन्य एकागरता सर्वप्रकारचा कर्मा चलनान पेक्षा श्रेष्ठ है अलेगा लक्षात, एका कृता ही सर्वप्रकार चा कर्मान पेक्षा ही श्रेष्ठ है, कर्मा चलना पेक्षा श्रेष्ठ है, अन्ती साध्य कलना हा परमधर्म है, असा महाभारता मने मंदले, याद इकाने धर्म मंदल्या वर कर्मठ बना, कि वाँ पर सहिष्णुता, दुसर् ज्रुन आपला अपला लाटत धर्म मंजे करमठ पना, कि मा स्वभ हिनदान विशय, परमता विशय, परजनान विशय, साैस्नुता, अगले वगले, पंधर्माचा आर्थ तो, नहीं मुख्यार्थ धर्मा आर्जा काए या संदर्वाथ सांगुन जावस वटत गर्दाची आणि निश्रे ससिद्धी करून देनारी जे आचार निती प्रणाली तो धर्म है। तफा दर्म है, तफा मदे धर्म यता है। असा मतल्यान अन्तर, जा मदे परमता बदल असरे श्रेश्ण चासन, तुवाप दुस्रेयान बदल दुस्रेयान साथी कटोर असन, तफा जीवजाती ला किम्भूना अभई देनारा आश्रे अस्तु। धर्मा शर्य हे जीवाला निर्वन्चता असली लागता। तपस्वी रभ धर्मराज असलियाना तपस्वी हा सन्ध्यात निरुपत ध्रविज ओला जर्टके बस्तील धर्टो शास्त्रोक तपस्वी नाही तपस्वी ऍह समसाव। आपन जर एका द्या मुड़े पोल्डे जाता सु अपले रवाट तो तपस्वी है अपन जर पोल्डे जाता सु तर तो तपस्वी नाही अससम जाव तपाचा धर्मलक्षना मरे अंतरभाव करताना महवारतकार मन्तात पुना शांति परवा मरे चत्तिसावय अध्याय मरे दावाश्लोक अधतस्य अनुपादानम दानम अध्ययनम तपह अहिम्सा सत्यम अक्रोध इज्या धर्मस्य लक्षनम हे धर्माच लक्षनासलेच महवारतकार सांगतात्च यसा अर्षा असा कि ठेवुले जैसेच अनंतरावे अनि मिलेल चाथ भागवाव समालानम मिलवाव असा अपरिग्रह दान अध्ययन तपह अहिम्सा सत्य अक्रोध अनि याग्निक उर्ति ही धर्माच लक्षनेट अलेक लक्षनेट अन्यत्र अस्तविद धर्म धर्मप्राप्तिचा मार्ग सांगताना सुधा भारतकार मन्तात् महाभारतकार मन्तात् कि यग्निय अध्ययन दान तप सत्यक्षमा इंद्रिय निग्रह निर्लोबता असा आठ प्रकारचा धर्मप्राप्तिचा मार्ग अलेक अलक्षद, आर्था चांचल्य, लोभी पना, आणिक अधाशी पना, असत्याचरन, परिग्रह यहांचाशी अन्वय असुशकत नाही, जो तरप करतो त्यचा मिदे कुटलाही प्रकादित मला इंद्रिय चांचल्य दिस्ता कामा नही है, त्यचा मिदे लोभी पना अस अस्त्याचरन अस्ता कामा नहीं, परीग्रह अस्ता कामा नहीं रत्याय को रिण सब्सकतना। महाबारताने उद्योक पर्वा मति मंदले पस्तिसाह अध्याय 46 वार्श लोग इझ्या धैनादानानी तपस्त्यम्क्षमाल अलो ऑई टी मारगोयां धर्मस्य अश्टविदस मुदहा याला आश्टवीद धर्मस मंदलेले और तफा धर्मा ये तफा धर्माच एक लक्षने तफा मदे काई असायला पाजे और काई नसायला पाजे यहाच याठीकाने आपने निगमन कोरुशोगतू याठीकाने महानाराण उपनेशदा मदली एक शुरृतियाथ होते धोडि सूर्थी धाउरच ये महानाराण उपनेशदाम दे रतम्तततत शत्यम्ततत श्रतम्ततत शान्ततत अपसतत शमसततत चाहत धानंततत जयतत पो भूर भूवस्व व START भ्रम हैतत अपस्यतततत में तर शुर्ती स्मुती शास्त्र सम्जून घेन हेता पे, त्यांचा अध्यान हेता पे, में तर आपल्या इंद्रियानना शान्त करना हेता पे, में तर निग्रह करना हेता पे, में तर शान्त वुर्ती मिलोना हेता पे, आणे दान देना हेता पे, अशा प्रकाले तपाच वरनां त्या शुरुति वच नामदे तपाच विस्त्रूत लक्षन दिस्त अनि कप मंजे देह दंडन, शरीर ताडन वगेर या दुष्टिन जाला मौर्टिफिकेशन मन्ता शर्राच अच्छल करना, शर्राला त्रास देना हा तठाखती तपाच अर्थ अत्यंत संकोची अहे उड़ज नाही तरतो अयोग ये अने अर्था तेचा अर्था असा युक नाही कि तपामरे शरीर इंद्रिय मन यावर कुम्चाही प्रकारे बलातकार हू नाही असा ही मानूने तपाच अप्राथमेक स्वरूप काही अउशान देह मन इंद्रिय यावर नियंत्रना नियमन करना त्यांच नियमन करना आशा प्रकारच अस्त नाही असा ने देहेंद्रिय संगा ताला ममतेन कुर्वालाव चुस्कारावा हा अर्था चा बेहर्था बेहर्थ होई लिए थाधे बोनी तरी जुला देचाईं नहीं आर्थे में plaintढ्र है और waiver जोटअगे लाई पेड़र्ट लें भाव्यश जबहुने होना है अनिछनल नहीं के सेंहो हुए को सुन होल explained कियो, विस विकल पत्यद shallow talks नीमल ओने Dieुपधि असरीशुन thoughts पाशवी मांस सुड़ा आपन सामान्यय जणसुद अट्यान्त निष्क्रिय वास्त त्याला ति आची सहिश्नता जाते शहन चकती संवते, सामान्निय मानसा दला निश्क्रियिवाटात नियंत्री द्वाटात , कि टक वाटात , कीडवाटात , जन्तू वाटतात आम ये त्यान दस त्या मानसाच दुरुष्टिकोन बनतो आनि त्या मुले असा असाइश्णता ग्रस्त मानूस हाँ खर्यार्थ आनि तपस्वी धरत नस्तो शार रीक्तप केलियान आशी स्फोटक वृत्ती ही यवुशत्ते आनि ती वारते सुधा तपाचा मारगा मदे नियंत्रन आणून हासगा प्रकार वरिल प्रकार घडू नये मनुन सुध्धा शास्त्र वर्चावर लाल कंदिल दाखो तत तपा मानली जी उश्णताए उश्णतीत सर्जने त्या मुले एनारी जी दाहकताए क्रोधा मदे ती परणत होते हुशत्ते आनि सानिध्य प्राप्त निश्पाप जीवान ना सुध्धा जी दैय करते पोलूं कारते स्वशर्जी धर्मालाहि भस्मकर्त केवलत्यानना पूलत्नी या तपस्वीज ओस्तो तो दुस्रयानना पूलत्नी स्वतालासुबधा भस्मकरुणतकतो रामायन का टीकाने मंतात तपते म्मिलां wr यहांच अनुवय फार दिस्तो, तारन नियंत्रित आश नियमन तपाच जालेल नस्त, तपाच योग्य तंत्र हे वापर लगेलेल नस्त मनुष्य जे तप करतो, ते यजन दान करतो, त्या सर्वाचा क्रोधान नाश होतो, त्या मुझे क्रोधाचा सर्वस्वी त्याक करावा अश रामायन कार मन्तात तपाच यसार्थ श्वरूप मन्जे का itar अपरी ग्रहे, अपन याठाणि तपाचे स्वरुपाचसा वीचार करतो हे, मुख्यार था न करतो हे त्यां मले गम्तिदार अशे तुमाला याठीकानी तेचे पईलू विचित्रवाटि अशे पईलू तुमाल जानवतिल पंटेश खरे तेचे आंगभूत पईलू है खरया तापाचे शाश्वत तपाचे, शास्त्रमूलक तपाचे, तपाचे यथात स्वरूप अपरिग्रह, सत्यधर्म, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, विया सभ्यान्चा पादन मंजे तपे यादिकाने आसा मन्टा येल कि ववा, आसा जरेखाता आसेलगवा कि नेमी अपरिग्रहा न रहातो, सन्यस्त वृत्ति न रहातो, सत्यधर्मावर रहातो, सत्यधर्माचरन करतो, आहिंसे न रहातो, प्रमचरियात रहातो, तर आशाम कि वन दिर लोब वृत्ति न रहातो, इ आशा प्रश्ण याठी काने पड़तो आणी असे कित अब जब धर्मी आसेल, धर्म्य मारगावर चासेल, तर धर्म आः जा रक्षन करीलच धर्माच वैशिष्ठ पुड़न लक्षन है, धर्माच धर्म्य मानचा रक्षन करना अरच करना, धर्मविश्य कहाँ वैदिक सिध मनुस्पूदी मंते कि धर्माच रक्षन करना अरक्षन खर्थो, मनुं धर्म अनुलअगणिय करसे, ऐ प्रसिद्ध वचने धर्म हेव हथो हंती धर्मो रक्ष दे रक्षित हा, तस्माद धर्मोन अंतव्यो मानो धर्मो अतो अवधित आठ्विया अध्याय मतला पंध्रावाश लोके रामान मदे महर्शित अपस्वी रामाला मन्तात न्यस्त दंडा वयम राजन जितक्रोधा जितेंद्रियाह रक्षणीय स्त्वया श्रश्वत गर्बभूतास तपोधनह रमा, आमी क्रोधसैयमन आणी इंद्रियाह दमन करून प्राण्यांचा निग्रह कलन्याच धरोलेले मनुन माता जा प्रमाने गर्भाच रक्षण करते त्या प्रमाने तुला नित्या आमच रक्षण कराला पाईजे आमी याद धर्म मार्गाव राणारोत अमचा तो निगरहै तो आमले तूच अमचा रक्षण कराला पाईजे ज़्छा माता अपल्या गर्भाचा रक्षण करते अच्छा प्रकारे धर्म मारगाव रास्टनारे आला कुठल्याही प्रकारे दौरुभिक्षामादे अड़काव लागत अचीजी अपली सम्झुते न ती खरी नाईए और था तपस्वीच रक्षन होत कि उमाग कस या प्रस्णावर याठिया ग्यानिक अड़ धर्म शास्त्रिय विचार्च याठिकानी केला जो अध्यंत उपादे या महत्वाचा होता और यहाचा तुन योगी कत अपलेला करतला है ते करण शेवटी योग हाँ धर्म है ताहे धर्मियत अपकि वाँ योगी कत अप या विशे अपलेल थोड़ास दिखदर्शन याठिकाने भायला पाईजे अणि ते दिखदर्शन अपलेला गीते मदे सापडता गीते मदे तपाचा एक वर्गी करने त्यासा कि इत फे त्रिविद असता शारेरिक वांगमाई मान असा शारेराच वागेंद्रियाच वाचेच अणि मानाच अशा प्रकारे तीन प्रकारची तपसाधनास्तेक या तपाचे विधे असतात आणि हे प्रत्येक यतले पुना साथ्विक राजसिक तामसी कस्तात मंजे शारेरिक तप हे साथ्विक राजसिक तामसी कस्ता वांगमाई तप हे साथ्विक राजसिक तामसी कस्ता मानस तप हे साथ्विक राजसिक तामसी कस्ता मज़ थतव कशा द्वारा कराईच, तेची तीन प्रकारे, शारिरिक、 वांगमाय, मानस आणि थतव क Veterans Pas perfect, तेची गुरंबैं, तेची तीन प्रकारे नहव प्रकारची थतव गीते मधे सांगेते के डिले यात। तरब जे काया वाचा मनसहा अस्ता समंदल, ते तपाचा साधने, तपाचा साधन एक तर शरीर है कि वाँ वाचा है, कि वाँ मन है, या तीन साधनां द्वारा आपने तरब करू शक्तु। किकलपना करme या तीन पेखी उठला है कि गूठल आहिसा अस्ता साधने सिवाय आपन तप करूशक्त अक तरब कलं नाहिए, वाँ पाचा वाँ चा म क क कि वाँ वाजेंदृय कि वाँ मन पाचेए, कि वाँ मन पाचेए आणे मग तामस सात्वीक राजासीक तामस ही खेजए वतर अगी एपे अगषमा आणि, ता अगरें फिषगे क्बा्य आध न्हीं खैति है। ता एक तर दे शात्वी कसेल, क्यों राजासी कसेल, क्यों तामसी कसेल तपाचा साधनकुठल specific doesn t require the body of body, whats and how the gives us अशा प्रकारे एक तपाचा वाइज्न्यानिक वर्गीकरण nota Life आण या वर्गीकरण से तर आपन विचार केला ते-छ परिक्षण केल तर तापाशा परिपूर्ण विचारहा केला जायल। अधा दोन व्यक्तिन नी एकाच प्रकार्च सम्झा काईक, क्यों मानसी क्यों आज वाँआ वांग में तब केला। दोन मानसा नी एक शारिरीक मना, काईक मना, क्यों वाचीक मना अच तब केला। तर ते समसमान थर्णा नहीं, क्यों अलागा लक्षाथ ते समसमान के वा एकाच तीवरते दरी तरी तरी तुल्य बढ़ नस्थ तो तो आंवाली तेची फ़लशुरुती सुधा एक नस्थे आपन मुंदो हो मी पन तेजकेल, त्यान यान पन तेजकेल, यान पन तेजकेल, त्यान ते गाना विभवकली त्तक्रेशा पर्लिदी तेची भलशृती ही अवलंबुनास्ते है। तर तिस्राज हो है। तो तामसिक गुणान प्रभावित होग। जारन वालनादी सामर्थ्या साथी करेल। या मलेते सग्रित्या तीनी प्रकारचा तपांची फलसृती निश्चित्वेगे असनार। तप जरी एकज असला। अलेका लक्षात। तपाद उस्थान जरी एकज वाटल तरी नहीं तपस्वीत समतूल या क्या तूल्य बल क्या समिकृत करता येत नाहीत। अधा गीता शास्त्रा नुसार तपाचे शारिरीक मानसीक वागमे असे प्रकारेत। ये तर अंचान शार लक्षन आपन पहले नी पहु जा कि शारीक मुतव काय मानसीक काय वागमे काय तर यादी काना ऐसा सांगवास वाटत की तत पूर्वी ते पहाने पूर्वी अपला वाइदिक प्रणाली मधे तप मंझे आस्तिक या बुद्धीन केलेल निक्रहा साथी निक्रहा दिन साथी चेलेल अस्त तेज तप अस्त आपन सम्झून गेतला पाईये। पूर्व जन्म होता, पुनर जन्म आहे या अपले धारनायत। पुना स्वर्गादी, नर्कादी, उर्ध्व अधर लोक आहे त यी धारनायत। या सगया वाइदिक धारने वर विश्वास। अंतर सेश्वर वाद। आत्मवाद, आत्म आहे यासमाने अपली धारनासन जहला आस्तिक्य घट्धि मनताथ। आत्मा अमर आहे या सगया या धारनायत। त्या अस्तिक्य घट्धि अखला आफोशे कैसते। अले गलक्षाथ, और या शास्त्र उपपादनान वर श्रद्धा असनही जास्तिक्य बुधिये ती नस्ताना जे तपसादुष अमानवी प्रयत्न देह व्यापार कि उमास साधना केले जाताथ, देह शुष्क करनेयाचे प्रयत्न केले जाताथ, देह दंडन वगरे साथी मानसाना चकित करनेयाचे आपन अतिमानवी आहोत, अमानवी आहोत, वगरेत आखुनेयाचे जे केले जाताथ, तपत तनू होनेयाचे जो प्रकार अस्तो, देह खर्यार्थान तप ठरत नाहीत, और त्यानना तप मानन्याचे वैदिकाला कारण नाही इक दाजर जगाला चकित करनेयाचाटी आस्तिक्य बुध्धी नस्ताना अति मानूश प्रकार करतासेल, तर त्यालाथ तप मान्याचे अनुचित्य वैदिकाने करूनेयाचे अले गलक्साथ, आसात वैदिक परमपरे मदे नास्तिक्य बुध्धी न शरीर शुषक विन्य आसा जो प्रयत्न केला जातो, प्रकार केला जातो, ते तप ठरत नाही आस्तिक्य बुध्धी न तप अचरला गेला पाईजे अधा गीते मदे अपन पहला वर्गे करन पाईला शारिरिक, वांग्मय आने मानसिक, आशा साधनाचा अनुशंगाना तीन प्रकार्ची तप सांगित लेत, तप शारिर तप कुठला तर सत्रा व्याध्या अमारे चौदा व्याश्लोका मदे मंटले देव, दिविज, घुरु, प्राग्य, पूजणं, शौचं, आर्जवं, ब्रह्मचरिय, अहिम्साच, शारिरं, तप उच्यते देवता, ब्राह्मन, गुरुजण, ज्ञानी, यांच्या विशेई पुन्यभाव और पावित्रिया चाथी शौचव्यापार, ब्रह्मचरिय, अहिम्सापालन, तप शारिर तप है अर्थाथ, जा आचरणा मधे शरीर प्रधान अउँशे, शरीर प्रधान हाँँशे, इसे फ्रखारेत, मनुद उछ्न ते शारीर तप असा मन्ट लेकेलाए, यह सग्डे आचार काया वाक्मन असतात्, जाथ। ला को साथ अदिया काया वाकमन हो दूला कि कि अदि को से पाक, अरिके तला उन्हाँलिए, तों Gietla अ वह डिला मगता आप . कि अरगलदो आट उन्हा, लाज आउन्हे राला रद्ध प्रां नह गाहिता नहिए यारिर्गान सथ्रु पर ऐला मगता है को अजके का अचार आठीकानी मिपएत शारण wil कुल ना राक। यही जे ही आठकानी पालन संगित लाय, आचार संगित लाय तो केवो शर्रा द्वारा कराईच्या h daí ए मन शालतरी सालेल अहा ही आठकानी पलवाट काड़ लिवाट काठ्या है करुए नई है शरीर प्रधान पसत त्यला शारीर अथ मंटलास्त केवल शर्रानी केल जाना रथ प्यला शारीर अथ प्मंटला नई गीता भाष्यकार आचार्य शंकराचार्य याचा पस्टोले करता नहीं ताथ शरीर निर्वार्थम शरीर प्रधान ही सर्वरेव कार्य करन ही कत्रा दिभी साध्यम शारीरम तप उच्चते बाष्यक्ते शरीर प्रधान ही ताथ शरीर प्रधान ही शराद्वारा जो प्रधान उच्च निवर्तित केला जातो अशा करता करन ही त्या दिन करून साध्य होना रत फे शारीर तप असा दिन जा खुला साय तो आचार निवाल शाररी अस्तो असा गयर समझुद करूँ नेजा प्रकार याठिकान वो नहीं ये, नहीं नाखुला है, अले कलाक्षार। यही जे यह आठिकानी पालन संगेत लाए, आचार संगेत लाए, तो केवल शर्रा द्वारा कराईचा है, मन नस्लतरी चालेल, आसा यह आठिकानी पढ़वाट काड़नेचा प्रकार करू नहीं है शरीर प्रधान, आसा यह तो पस्तो त्याला शारीर तो मन नस्तो, केवल शर्रा नी केल जाना रत्तो त्याला शारीर तो मन नहीं है गीता भाष्यकार आचार्य शंकराचार्य यह तो पस्तोले करता नहीं नहीं है, शरीर निर्वार्थम, शरीर प्रधाना यही, सर्वरेव कार्य करना यही, कत्रा दिभी, साध्यम शारीरम तप उच्चते, शरीर प्रधान आसा यह त्याला शारीर तो मन नहीं है में जाच शरीर प्रधान है शर्राद्वारा जो प्रधान उश निवर्तित केला जातो अशाकर्ता करन इत्यादीन कडून साध्य होना रत फे शारीर तपस्त असादेंचा कुलास है अँंता उध माइद्प्मजे काए वांग्माइद्पापद्धल भग्वान मंतात् भग्वान स्विक्र्ष्णामंतात् अउध्या अट्रभय अट्र पंद्रावः श्लोगात्मनतात् अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रियहितम जैत स्वाध्याय अध्ययनं जै वांगम तप उच्यते दुस्री आला उद्वेग होईल आसन्न वचन करना आसन वचन करना आनी सत्य वक्तव्य करना प्रियहितकर बोलना स्वाध्यायासाभईयास करना, स्वाध्याया करना, तैजी सवय करना ये सगल वानी संब्वंधिस सतत है, वांगमाई तत पै, अरधात आपंजे उध्वेग पूर्ण वचन करतो ते घुपधचित अस्तानास करतो, कि वा मत्सराने पीडित अस्ताना करतो, क्रोधान आपन पेटलो असलियाना करतास्तो, दुसर्याला उद्वेग देन्या साथे आपन ते याकाना न करतास्तो अने आपन उद्वेग कारक वजन ते आमले बोलतो, या त्या मागी उद्वेगा मागी या गुष्टी अस्तात, या चिताता स्फोट अस्तो आणि या विश्फोटाला टालन मंजे जाच दमन करन हा निग्रह असलियान तशा विश्फोटाचा प्रतिबंध क्रन्याचा प्रकार या ठीकानी तप धरतो आलका लक्षत के वल गोड बोल्या नहीं, गोड बोल्यार हना है मांगमाई तप नहीं है, दुसर्याला उद्वेग न देना खर बोल्न, सत्य पालन, या ठीकानी मांगमाई तप नहीं त्या सड़ी लागना दीची धारना है आपन सत्याचा विचार करता ना यह प्रकारना मधे के लाकी तया सत्या आचरना मागे काया अचायला हवे तो त्या सग्रया गोश्टी बंजी जामले उद्वेग, निर्मान होनार नाही आशेजिक प्रोध हसताथ आशेजे अपल्याला मद असतो, अपल्याला मचर असतो, दंभ असतो, कि वाक्षुधत असते त्याच कुष्टी नहीं हो न देन हे माना सीखत वपे अले गलक्षात तासच परिस्थिती कार्णा मानसाचा तोंड़न सहज असत्य वक्तव्य होत वास्तववा देहा खोटव बोल्न्याचा प्रकार परिसिती कार्णा अत्यंत सहज स्वाभाविक निर्भाध पने होतों आडे तो तातकाल ख्षणमात्रा थोतों तोंड़ना अउसरे नस्तो थांबोनाचा थोपोनाचा अन्तो निग्रहित करन्याचा निर्धार मंजे निस्पुरुःता लागते त्यामोले सत्या मागे तपाच भाणूवल लागते तसच प्रियकर हितकर बोल्न्याचाडी गुनसरजन लागते अपले में गुन आसायला पाई ये तर अपन प्रियकर हितकर बोल्नाचाडी त्यामोले सत्या जन्याचाडी तप लागता त्यामोले गीता वचनानुसार वाक्व्यापार करनेयास्त प्मंडला हे हे वाक्प्रधान अस्तल्यान वांगमेत फोत अनि यामधे काया मनस अनन्वित अस्तात असा मात्र गैर समस्त कोरूंगी हुने अचाप्रकारची अल्लक्षाद तस स्वाध्याय मनजे मोक्षषास्त्र अध्यान वाचन पठन अश्वाभाविक असल्यान त्यामागी निरधार असल्याकालन ते वांगमेत अपथर्त घ्रियामरे परिया परक्षा सने केमें का खाला जोने पुलागें, खेला जोने प्रियकर, अनुद्वेकर वगरे वचन केल्याचा भास होतो. व्यापारी, व्यापारी कासा गोड़ बोले अस्तो. अपलेला उद्वेक देनार ने अपन त्याला डोन शिवया असाडले अपमान केला तरी तो हसमुख सास्तो. नाव अपरवाने हसमुख रातो. कि वा नसल नाव तरी तो हसमुख रातो. तर ते तरप नस्त. त्या मुले वाग व्यापारा मरे अपन अपन विशलेशनाचा समुच्य पाहला तो असाडला हवेच्छ. तरस ते वाग मै तरप होत. पुना याटिकाने गिता भाष्यकार्शी मत शंकराचार्य मन्ताथ. विशेशन धर्म समुच्य यार्थ सत्यत्व प्रियत्व अनुद्वेकर गरत्व. असे ही तेन धर्म त्याखिकाने ते सांगताथ. त्यांसा समुच्य है सांगताथ. त्या मजे वानी ही शमुच्चीत पाईजे या गुणानी ही शमुच्चीत पाईजे ये वांगमय टप थरेल अंन्य था नदद वांगमय ढतप अशो आचार्य मंता शंकराचार्य मंता सट्रावय आध्याय मध्ये 15 व्य श्लोकावर जबत पाश्य अशा गुनत्र ये समुच्चित वाट्क्याच उधारन मन्जे काय? कस उधारन असेल? आई का? बाला, शान्त हो, स्वाध्याय आनी योग यहांचा अनुष्ठान कर मन्जे तुझा कल्यान हुईल ये वचने, हे सत्य, याद प्रिय हीतकरे अलेकलक्षाद अशा प्रकार चा वचने वाइला पाईजी अर्थात अशा प्रकार चा वाख्याचा उच्चार कलने आचा निर्धार करन मन्जे बर्याच आउंशान जिभेवर नियंत्रन येत वाचालता याला सहयोगी करापी होव शकत नहीं, वाचालता असतानापले लहाद धर्मक कदी ही पालता यानार नहीं वांग मै तपाणी वाचालता यांचा अनुए हास्यास पदे त्या मुळे मौण कि वाख्शान तवुर्ती ही जोपासा वीच लागते अंपर का मदला अनाठाई पना हां कमी करावात लागतो त्या मुले त्याचा बहुविध असा लाभा या तपाचा हो दस्तौ। स्वाध्याय रूप तपाद्वार काय साथ पी ज्नानेश्वरां चा भाशे त्याठीकाने सांगनेयाचा मुहुव होतो। ज्नानेश्वर 17 वेध्याय मदे 222 वेध मंदात् रुग वेधा दी तीनी प्रतिष्था जती वाग भोवनी केली जैसी वदनी ब्रह्मशाला तोंडाची ब्रह्मशाला करन यहला तनी वांगमायत अप मंदले अत्यंत सुंदर असा तनी रूपक दिलेलेले दीनी वेधांची वाचारूप मंदिरा मने प्राण प्रतिस्था करोन अपने वदनाची वचनाची वागे ची जो वेधसालाइच करतों ते मांगमाय तपै। अथा मानस तपा लेवा प्रकार दूपक है। मनाचा प्रशाद, साउम्यत्व, मौन, आट्म विनिक्रह, भाव संशद्धी, भावाची शुद्धी, जाला मानस तर्प मंदलेला है अर्थार मनाचा प्रसाद, सौम्यत्व, मौना भ्यास, मनो निग्रह, अंतक्रन सम्षुद्धी, भाव सम्षुद्धी, हे सगल मन विशेक्त पस्ता मनाचा प्रसादा साथी योग शास्त्रा सा उपदेश काए मैत्रियादी भावना जोपास्न, मैत्री, करुणा, मुधिता, उपेक्षानाम, सुखदुख, पुन्या, पुन्य, विशेयानाम, भावनादस, चित्त प्रसादनाम चित्त प्रसादीत करनेचा उपाए, जाठी काणी सांगित लाए आनि तेचा सौम्यत्वा साथी इश्वर पनिधान, अहम पासुन्नी वृत्त होन, अहम पृत्ती पासुन्नी वृत्त होन, वृत्या मतले काठीन्य घालोन, मृदु वृत्या होन, मौनाद्वारा निग्रह साद्न, मनो निग्रह साद्न, हे सक्वे प्रकार्यात पामदे मो अधिकाने अथिश्वेक्ति काई नहीं है। योगाच अंतरंग जोपासन त्या साधनाच आंगेकार करन मन्जे मानस त्प है। और त्या तिनी तपकरन तपाची करनाएथ अंतक्रनाचा कुठल्या रंगान उपरक्त आहेथ। या वर त्या तपाचा स्वरूपाचा निहलाण होतास त्या नहीं है। नहीं परक्तक्रनाच कुठल्या त्या कुठल्या रंगा उपरक्ति क्यों सवरूप द्योफ। करना से कि उधानात शारिरिक तपा मधे देवपूजन जर निश्काम पन स्वाप्भ्यूदय निश्चे साथी जर होता सेल तर ते शुक्लतप मनजे साथ्विक तपस्ट देवपूजना चा तोच विधी आणि सश्रध्धते न होने आमागे जनमान सामधे अपल्या विशेई आदर निर्मान वावावा कि ओहाँ धर्म्य उर्द्धी जा मानो से हाँ एक साथ्विक मानो से है अशे अपला अचा लौकी का अपल्याला मिडावा प्रें pan आफ लौकी शणा इसाथी चर तपकेल गेलाशेल तर ते लाल रंगाचा च्लार शुक्लडवरंब आचा नасьनार ते लाल वर्याचा च्ला ते राजिसी वर्या च्लार पुजन इदियान इधान मना पुजन मना जपजाप्य मना ते सग्व्य परकार उच्छातना च सभख़ान दें आपाल हैं फाफ दीजिल्ग कुछांग अ चाहतु है नुटतर फेस संवह उत्लारत फ्सकर तुकरत चाहित तापाच अंतरंग समझनियांशाथी गीता शास्त्रा में गुष्वाध्यात्मक वर्गी करन जर्शांगितल ते सुरुवाधिलेत अमांडल तो त्याचा लख्षण पहा निर्देश करदाना गीतेशा गीतेम अदे भगवान मंदाई सत्रावय अध्याद मंदाई sindraवय अध्यादल्या शत्रावयस्लूकात मंदाद श recipes येश्रथया परल्या अप्तूम तपत्रिविधाई नरही अफला आकांग्षिर अभियुक्तै सात्विकंपरी चक्षते शारिदिक, माजवाचीक, मानसीक अशित्रिविदत पूर्वोक्तत तप जर निस्प्रूह बने आणी निरकांग्षते न कुछली आकांग्षान न ठेवता योगे करिती न इश्वरामधे युक्तर आफून परम श्रद्धे न जर आचरली तरते तप सात्विक थर्थ याठी कानित न युक्तर ही आसा पदात वापर के लाए तेसा आर्थकरताना शास्त्रकार मन्ताथ गीता भाष्यात रामारुजाचार्य मन्ताथ युक्तर ही परमपुरुशा आराधनम रूपम मज़े ुक्तर आवस्था भगवन ताशी एकरूपराण ही tendency परमपुरुशा आराधनम रूपम और युक्तर ही पर मध्युक्तर राष्या युक्तर ही भगवदार्पन अधी योग युक्तर ही भगवदार्पन उर्ति न केल गेलेल मैं युक्त शांकरभाष्या मन्ते ईंवास्थे मेंत तो थी लेवन तक युकतः ही या शरीणेट आच्टी आठता आधा strict या परदा वीशेई अर्थकारताना मतलाये अर्धाद पूर्वी मंदल्या पर्मान वाइदिक प्रणाली मंदलत भे आस्तिक या बुध्धिनस भावलाक्त त्याता स्पष्ट निरदेश अठीकानिये अर्थ राजसिक अस शरीरमय वांगमय कि वा मनों में थे हो उश्यक्त ते सांकताना भगवान मन्टाथ 17 वैध्यात 18 वैशलोकार मन्टाथ सत्कारमान पूजार्थम तपो दम भेन चैवयत क्रिये ते तदिह प्रोक्तम राजसम चल अध्रुवम जनमान सामरे अलवकिक त्व नामलवकिक प्राप्त होने असाथी सत्कार प्राप्त पूने असाथी मानपान मानपाना अ based प्राप्त होने असाथी मन्टी दभातून आचरल अजात मन्जे दिखाऊ अस जयास्ते वर्ड़े वर दिखाऊ पूर्तिन अ के डिलिज जयास्ते अध्रुवम तो पक्कन चल अभॱोक आुझत आधर सत्कार निर्मान वायला पाईजे, मुनुन अती मानवी शरीर विलास ताखोनार असा जे अस्त ते दैहिक किवा शारीरिक राजसीक असा जे अस्त मुनुश्य आपलेया देह वाक मनाला राबोवतो या तपासरी तो राबोवतो का लवकीक, नाव लवकीक, मान सन्मान वावा मुनून। तयान राबोवतो अशा तपसा मागे सत्कारादी अपेक्षा ठेवतो अशा तपा मरे बाजारी पणा दिखाव पणा हाँ अस्तो या कारण त्याला त्या दंभ अस्तो असमनाव लागता अनि या तपा चरणा मागे अलोगी कत्व प्राप्ती वगरे आकांग्षा येन्यान ते तप शाश्वत ठरत नाही तवड़ फळ मिलाले कि तप संपल मान सनमान मिलाला तप संपल ते शाश्वत नस्तो अनि पैठिकाने जनसंपर कहा शूटलया वर ते तप थामत तुमी दो अध्वु असरस्थ जनसंपर कहा शाश्वत पालन जात या एर्वी त्या तप साधने मंदे हेलसान रूत अस्ते अलागा लक्षाथ करन तपा चरणाला मूल प्रवर्दक जनमान यता है अशा तप स्वीच मुखपत्र कि त्याची स्वताची वानी अस्ते अशी मान्स मुख मन्जा अपलो मुखपत्र करून तक्तत है ये तप स्वी राजसीख धर्थाथ आस्वत तामसीख तपा विशे भागव भगवान मन्तात मूडग रहेनात्मनोस यत्पीध्याक्रियते तपहा परस्य उत्साधनार्थम्वा तत्तामसम उधार्थम सत्रावैध्यात्म ये कुणेसा वैशलोके तपहे मुड़ता पूर्वक हट्तान आत्मपीडा देवून किमा परापकार बुद्धीन दुसर्यावर अपकार करनेयाचा बुद्धीन हुद ते तामसीक तपस्त जार्णमालनादी उच्चाटनादी साठीजे केल जात ते तामसीकस्त या तपा तामसीक तपस्त त्यामदे मूड़ता असते हट्टीपना असतो दुराग्रह असतो अनि त्या द्वारा तो देहेंद्रिय संगाताला पीडा देन्यास मागे पहात नाही, पुडे पहात नाही, मागे पुडे पहात ने अंगा वर्चे केस उपटन, पंचागनी सेवन करन, तुमारा प्रकार सांगितला दी, हे सगले देहाला उपवासान, लंगनान, शुष्क करन हे प्रकार, आशा प्रकार जे हे तामसीक तपस्त, दुसराला निरुपत्र भी असले तरी ते तामसीक तरत हे लक्षाद घेतला पाईजे, याद अपाने दुसराला उपद्र होतना ही पंटरी हे ते तक, अर्सात, योगीक तरफ साथवीक असा व लागत है का यादा वेगल सांगा व लागत नहीं, अला गलक्षाद, आशारी का ये मोठा सिद्धान तर मांदा व लागत नहीं, विशलेशन मांदा व ल योगीक तर पे नियमांगी तर पकाई आठीकाने, अथा परंदा अपलेल त्यासाटी दिखदर्शन जाला कि तर अशा अशा प्रकार्च अस्त, अशा अशा साधनानी होत, अशा अशा स्वरूपाच अस्त, अंथा मोले एक अपन धूबल अशा सिद्धान तर पन अत्यां इंक काय प्रस्तुत आए है पान प्राप्तो होत सूत्रगारांच असपष्टाशे असा है, कि नियमांगी तर पे काया इंद्रिय सिध्धी अने अशुधिक्षय या जिशे न होईल अस अशा अवा, या अथा पाद्वारा काय साधला पाई या नावलोवकिक नाई, आणि हे दोनी साधेल असस्तेत पसाव अन्तक्रना मतला जो मले, अधर्म मल जो आहे, अवितेचा मले, वासनेचा मले, पापवासना मुनुजी आहे, जाच शमन होईल असाप्रकार जाहे त प्षार्री गुवाचिक मानसिक असाला हवे इंद्रिय सायमा द्वारा इंद्रिय जय हा भावा आणि तशाद अनुशंगान क्यों तशाद दिश्यन तपाच अचरन भाव असाई याठीकाने आपन साधेकाने सम्दूं एदल पाईजे महाबारात आट ला वोचिं याठीकाने तवालक हम ताण अद्व नान्याता हो अनुप अजय बोगाए ते उपे योगसाधिकास अधेकाली इंद्रियान तपी ज़ी दाहा इंद्रियेक और आख्रावमोन पाप्या revenue अंधियान वर निग्रह और त्रैंटर नियमं शिछान रमाद अनु कुला सब आच्छा मां। प्रदों संस्कुतिन शर्यन करना हे सतप Steel तो शूत्रकार मनता है कि कैंक इंद्रिया सिध्धी मंजे इंद्रिया सहीयम जन्य जय अचो इंद्रिया सिध्धि john, indriya siddhि मंजे, कहा इएश्पी चे प्रकार नहीं है इंद्रिया सहीयम जन्य जय जो आए, तो का इंद्रिया सिध्धि सा प्रकार है आणि आशोदिक्ष यहाँ भाहला पायी चे आणि याजा विधी सांगताना भाश्यकार थोड़कार पन अत्यांत व्यापक स्वरूपाचा असे लक्षन करतात, तप द्वन्द्व साहन्य या स्वरूपान सेतप होतास्ता इंद्रिया जय मनुझा अस्तो कि वा का आशुतिक्षया चाजो प्रकार असो त्यामादे द्वन्द्व साहन्य है अमनत्वाच अस्तो त्यामादे योगसाधकाला द्वन्द्व साहन्य कि वा द्वन्द्व साहन्य करने आज सामर्थ्य सर्जन होई लाशा प्रकार चारिरी क मानसी का तहा वाची का तहा काई जे करायला पाज ये ते त्यानी करना हे स्थानासने काष्ठमाउन आकारमाउने चे ते मनता द्वन्द्व मन्जे क्षुधा पिपासा शीतोस्न स्थानी काथ मन्जे वाँ आसनमाउन मन्जे आसनस्थर हनयाचा प्रयास काष्ठमाउन मन्जे सरवांगा मौन आक। यहा हे जे प्रकार ये यहाठड़ने मोड़तात आदा द्वन्द्व साहन्य मन्झे काई महाचाकराच मंटाथ द्वान्द्वाश्च जिगत्सा पिपासे शीतोष्णे स्थानासने काष्ठ मौन आकार मौने चे ते मनता द्वान्द्वा मन्जे क्षुधा पिपासा शीतोष्ण स्थानी कता माझे उभायाना आसना मौन मन्जे आसना स्थर हन्याचा प्रयास काष्ठ मउन, मंजे सरवांग मउन, आकार मउन, वांग मउन, यह यह ज्य प्रकार्य ते आठीकाने मोड़तात। और या साधने में लागना त्था साहन्य शाहनशीलता, और फेस्करत्या सामर्थे मिलनों मंजे तव पे तरस वरत पालने इत अप्ठरत, भाश्यकार लगेश मनता कि वरत पालन सधात अपे वरता नीचे एशाम यथायोगम कुछ्रचांद्रायन सांता अपना दिनी अशाही प्रकारची वरत इत अप्ठरत अठाद यथायोग्य चित्त अक्षोभराहील अशाप्रकारची वरत पालने इत अपे अठाई वरत कसली कुछ्रचांद्रायन सांतापन वगेरे वगेरे धर्मशास्त्रा मते या वरताचा निर्देश अठाई थी वरत अहार विशय मन्जे अहार नियंत्रन रूप अस्ताथ आणि योगसादकाल अत्यंत महत्वाचा प्रकार अस्तो अहार नियंत्रन अमले बाकी सगले नियंत्रन येत अस्ताथ अहार नियंत्रना दवारा बाकी नियंत्रन ही प्राप्त होत अस्ताथ और शिवती मानुस हाँ अहारा मोले चंचल होतास तो अहारा चंचल ते मोले बाकी ठीकाने सगल चांचल ले येत तो योग शास्त्रानी अध्यात्म शास्त्रानी अहारा नियंत्रन मनुझे सांगीत लेत अध्यन्त महत्वाचे त्या मोले बाकी जे निगरह येत अस्तात अस प्राधान्य दिल पाईजे, करान चिभवेला निर्बंध ठेवन्यान अन्येंद्रियांचा निग्रह कठिन जातो, अब मी जिवेवर निग्रह ठेवनाने बाकी काही करी शक्याने, या शक्या, ये ओनाने अनि मुनुन अनशन कि वह आहार नियंत्रण हे योगतपाचा ओनामा ढरता, साथाका जलुष्टि यहां महत्गवाचा याथिकानी दिखतरिशनाचा भागे, भाबारतामादे मंदलेले तपो न अनशनात परम, शांती परवामादे, एक्षेक सस्था व्याध्यायामादे, स अनि त्या मले धर्मशास्त्रा मले काही वृता आलेले एत कुछ्छ्र, चांद्रायन, सांतापन वगए अनि त्या विशयी सांप्रता हिंदू हा, क्योँ वैधिक हा, आन भेगिने अस्तो ही दुरदयवाची गोष्ट है, त्या मले यहांचा थोड़ासा परिचय कोरूं घ या थिकानी हे उचिठ्थर्त, कालोचिठ्थर्त, या थिकानी कुछ्र भुच्छ्व वृत्मुन में aख सांगीतल धर्मशास्त्रा मधे, ते बारा दिवसानच भुरतस्त, पहल्याती इन दिवसामधे केवल दिवसास चतिच घास, नंतरचा तिन दिवसामधे संधयाकाल केवल बत्तिस घास अनि मग तीन दिवसा मधे केवल चोविज घास अनि शेवट चा तीन दिवसा मधे उपवास असा अहार क्रम या अवरता मधे है मैं अवरता पालान से प्रकार मजे बाकी चाने कुछ शे संभाड़ा लगता त्या पाकी चाउचा पात्या करें बाकी जो धन्दे करें असा सालत ने या साथी अपलियाल आप अहार निग्रह कराई तए मजे प्रतम कराई जाने एम अन्तर बाकी सग़े निरबंध घाले अनेक निर्बंध अपोवाप स्वाभावी कता हाल आखतात, ही आठीकानी लक्षाद गेने चरकारे, अलाग लक्षाद, अधा मनुन तपत कृच्छर मनुने कुरत सांगीत ले, अकराव या ध्यामरे दोंची तेरावे श्लोकामादे हा निर्देशता प्ले, त्या तीन पोषण, तीन दिवस गरम दूत, तीन दिवस गरम तूप, तीन दिवस उष्नवायु भक्षण सांगीत ले, त्या नंतर पशकासल्म नियका कृच्र मनुने, सांगीत ले, अकरावे अध्यामरे दोंची पंधराव आश्लोके, त्यामरे बारादे उसाचा उप्वास हे ज यागनेवल के स्रुति मदे तीसरयाद ध्याय मदे तीन्छे सत्राव्याश्टोका मदे एके का दिवशी क्रमशहा तपत दूद तपत ध्रुत तपत जल अनि जवथयाद इश्यू उपवास असचाद इवसाच अ महा तपत पुछ्र वुरस संगित लें अलक्षा पराशरान म ते तूसर आगे सग्र सेवन तपत नस्तानः शीतल असेल तरते शीत कृठ्च्र वर्थतर तर्थ रहुष्ण आगनेवल के अन चुसाद इवसा एक भोगत रहुन अ कृत संगित लें तालें पाद कृच्र समन्द लें तस्रया अध्यामाधी तीन शाथ थावाश्लोके ल यागनेवल क्रुछ्र प्रकार सांगित लाए तिसरे आध्या मदे तिन्षे एकविसावाश लोके त्याटिकने मंदे देल काड लेले तीर पेज ताक जल अने सातू यादिल एक पदार्थ रोज सेवन करून सावविया दिवशी अनशन करन प्राण रक्षनार्थ मात्र सेव करन ये परिमान तेंग धरोले अर्थ वर सांगित लाप्रमाने हे जर वुरत पालन कराई चासेल तर बाकी अनेक प्रकारची निर्भंद येतात ही वेग सांगवा लागत ने आणी वरी लाहार एक एक दिवसा आईवजी जर तीन तीन दिवस केला तर पंध्रादिवसा मते तो संपन न हो चसतो अनि तयाला तूला पूरुषकृच्र असा मंटलेला है तिस्रया अध्या मदे तीन चे बावीस आवाश्लोक बावधायना ने बालक कृच्र हाई प्रकार संगित लाए त्या मने पहलेया दिवसी दुपार्च बोजन दुस्रया दिवसी रात्री तिस अध्या दिवसी तो याचीत राहून मंजे मिलेल तेप नमाकता गेना तूथ्या दिवसी वायु भक्षन करनासा प्रकार बावधायना ने चार पात साथ मने संगित लेला है अधी कृच्रा चा प्रकार संगित लाए तीन दिवस दुपार्च जेवन तीन दिवस रात्री आपस तंबाननी आर्ध प्रुच्रा चा प्रकार संगित लाए पहला अध्या आमाधे 43 सानी सुवी 4 अवी डून श्लोका मेडे त्यात पहल्या दिवसी दुपार्च भोजन दुसर्या दिवसी रात्री चा तिस्रया दिवसी आजिचीत रहना अने शेव्ती दुट्या अभुपत रहनय आग्ने पुराण विष्णु धर्मोत्तर पुराणियाचा मदे बारा दिवस तिलावर हानियाचे प्रकाराला आग्ने ये कृच्छर बंटलेला है। आपस तम्मानी सुधा एक नौँ सप्तावीस आठ मदे येदा निर्गेश किलेला है। वर्ष वर पुच्छ करने आजा व्रताला तेने कृच्छ सम्वत्सर मंदलेला है। अलेगी लिख्षाद。 ुच्छ्रवत आम अहार सेवन करताना ग्रास संगितले लेत अनि थी ग्रास जायए टाइ गायित्री मंत्राना अभिमंत्रीत करून ज्यानत सेवन कराव असा एक परिपाट असा नियमें जाग्नेवल के अननी या अभी अबिप्रात संगितल लैए अणि उरतस्थ अस्ताना तेने संगितलेगे ट्रिकालद स्नान नंतर पवित्र सूग्त जप पवित्र सूग्तांच जप अब करे या संगितले बाकी त्य उपद्व्याप व्यापार करेचे नही ते प्रताच शा दिवसान मने पवित्र सुक्तान चाजप जाप्य करना ध्यान करना वगर हे प्रकारते कराला पाजिया फप्त तप्त कृच्छरा मने तरिकालस नानाजा बिधी निर्देश नाई ये अले गलक्षा तप्त कृच्छरा चाप्रकार मनुनस पष्टता तप्त कृच्छरा मने एकाच नानाजा निर्देश के लिला हे तरिक प्रप्रन कृच्छरा मनुन प्रकार यागनेवल के स्मूती मादे सापड़ दूदू पलस उदंबर कमल बिल्व कुष यांचा काढ़ा पास दिवस सेवन करनेचा हा प्रकार है अले गलक्षात अर ता धर्मशास्त्रा में ये व्रतसांगित लेट कृच्छरा चे अने प्रकार सांगित लेट योगसाध काने ते पालावे का ते इंद्रिया निक्रह साजने बिश्काम भावान ही व्रत पालन करेल एर्वी धर्म मारगा मदेक या धर्म कारणास आटी चे व्रत पालतात ते विविद कारणा नी पालतात इस्ट प्राप्धी आन इस्ट निवरुत्ती धनदान्य संब्रुत्ती कियुबाश्ची तमनौन वेग्वग्णास कहता है असावही सेंगा डहीं कानीा असार्याहां श्था कारं ते लक्षे काहला असे तो राशा प्रकारे अहार नियंत्रला जाप्रकार्या प्रकार प्रक्रिंद्ड्धर व्रताब्र्या द roadmap ये। श्थानि हराजाrando जम्ना त्यान अंतर चांद्रायन मुनने कुरत तुमाला सांगितल, चांद्रायन अचा व्रताचे प्रकारेद, चांद्रायन या व्रता मधे अहाराच प्रमान, चंद्रकले प्रमाने, क्या ध्याद द्वारा नियंत्रीच केल जातास, तमझे नियंत्रनाचा प्रकाराच प्रसाय, आणि या मधे चांद्रायन व्रता मधे इसका प्रकार सांगित लेता ते मन्जे यवमध्य, विपिलिका मध्य, यति चांद्रायन, सर्वतो मुखी चांद्रायन, शिशु चांद्रायन, आशे पाध्स प्रकार शास्त्रा सांगित लेता पहिला प्रकार मेन यहों मध्य!!!!! चांदरायन !! यह दिया शुक्ल प्रतिपदेला आरंभ हो तो क्रमशा, पोल्निमे परियंट एका ग्रासा पासुन, पंधा ग्रासा परियंट आहार वाड़तो मैंजे प्रतिपदेला एक ग्रास, दुसर्या वितियेला दोन, तृतियेला तीन, चतुर्सीला चार आशाप्डगारे पंध्रा ग्रासा पर्यंद आप अःतर रोज एका ग्रासान वालाच जातू अनि अननतर कृष्ण प्रतिपदे पासून एके घास कमी हो ज्ट जातू मुझे पंध्रा नंतर चवदा चवदा नंतर तेरा मबारा अक्रादा हा नू आफचात सहा Пासार तीन आणने आमा वसेला संपोर्ण उप्वास, आसा घर तो, याला याव मद्ध्य चांद्रा यानम दार, याव मद्ध्य अनि पुना त्यानंतर सलग असा उल्टा त्रिकोन निर्मान होतो पंध्राचे चाउदाम तेरा बारा अकरा धानो आट साथ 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 चार दीन दोन एक शुन्य अशा प्रकरे शंक्पर पालीचा अकार हानिहेल अनि महन याला यवमध्य असमान्ता आडन्न शुक्ल प्रतिपदेला शुरूवा थोते यावरताची एक ग्रास जेवणग्योन शुरूवा थोते पुल्णी मेला बंधरा ग्रास अनि त्यानंतर अमावस्तेला उपवास अशा प्रकारे हें चांद्राखे और असमान्ता दुसरा प्रकार जो आये तो पिपिली का चांद्रा याने हे वरत पोल्णी मेला सुरू होता हे वरत प्रतिपते ला नवेता पोल्णी मेला सुरू होता सुरुवाट पंधरा ग्रासान होते अलग राषत शूरवाद पंधरा ग्रास हाना, अमावसे परियंत एक, आनि त्यान अंतर अमावसे ला निराहा राहून, उमा क्रमशा एक एक ग्रास हाँ पोल्णी में परियंत वाड़ जातो, आनि त्यामने नेम की आखुरती उल्टी निकते, अलाग लक्षाथ, जी काबूली वाले सची काबूली वाला तुमी पाहला थेल क्या रस्त्यामने भेल दाने, खारे दाने विखनारे, ते खांध्यावर ग्यों जाता विश्ष्ट प्रकारची ते वेताची टेबल अस्त, मधे अरूंद अस्त, आनि दोनी टोकाला ते रूंद होज्जात, तर तश्या प्रकारची आक मक्रमान चवदा, तेरा, बारा, अकरा, दहा, नव, आठ, साथ, सहा, पार, चार, तीन, दोन, एक, शुन्य, मैं एक, दोन, तीन, चार, आसे पंध्रा परियंत गाराग्रास वाड़ा जाता, अलग लक्षात, अनि हाँ प्रकार मनू स्मृति मधे अकराव्या अध्याया मध आठल्ट आने सग्या स्मृति मधे हाड, धर्मस्रुति मधे अठल्ट त्यान अंतर यती चांत्रा आएन मननेक प्रकारे, या चांत्रमासा मधे माध्यान्नी केवल आठ ग्रास भूजन करून, जीतेंद्रिय वृत्ति न रहायला जाता, असा यास्त रहा मधे, याला यती चंडरायन मन्धार हा प्रकॉल मनुसमुथि मरी क्रावियात्द्ध्ध्न क्लिआ मदोंचक श्लोक थो तू तैसे लक्षण सांग्धानन अंतर शिश्युल चंडरायन मन्दे इक गुर्वे धिजान शांततेन चांद्रमासमा देश अकाली चार ग्रास रुऄ печ습니다at रिग्रास औ त याला शीश्ल चांद्रायन मंतलेला मनुस्पृती मद्हे अक्राव्यात ध्याय्च वैजिया शलोगामध है अन्रिएज निक्रीस है थावादर रहादर कहाता है बanden reduction aikoanga in τι 40 डाशा बुग फोजन हां करनेयाची यह ठीकाने मुभासते आणि तेसा प्रह गर्ण और नियम अहार नियंत्र और है आपगहला गाल अलगा गाज इगल नहीं दरम शास्त्र जीको तो योगशास्त्र त्याचा वापर करता है। आशा प्रकार चांत्रा नहीं जे प्रकार आपन पाहिले त्यानंतर सांता अपन महुन ने कुरत है। जागने वलके नहीं सांगितले कि व्रता चे अटल्या दिवशी सर्व आहार वर्ज करून पंच गव्य सेवन करावा। पंच गोमुत्र, गोमय, गोदूद, गोदधी, गोधृत। आणि त्यानंतर कुषोध का मधे मिस्रणून त्यातर सेवन करावा। दुस्रया देशी उपवास करावा। हे द्वैरात्र सांता अपन कुच्छ व्रत यागने वलके नहीं तिस्रया अध्या तीन्चे तउदावय श्लोकात सांगितले। महासांतापन हुन और एक प्रकार है यागनेवल के स्मृतिव मदे तेल सांगता ना दुस्रया द्याया मदे 315 वाशलोक। तacy doubts rozp I결 बंचने Qण मनल्या एकाःब्य गिवुन ineकाथ सेवन यवन पुधिल एक डियूशी वेग्वेग्य पंच्क रव्या सट गईची मैं विवेगवेग्य таईय इसलिची पा दरुव्याएत गौमया शी पास दरुवीयात यथा बे एकक ड्रव्यार सेवन कराया है सब्विया भूछंदसी कुशोदक आने साथ्विया भूछंगा उप्वास गूग च्र भूंदसी तियां ःत्ट में तीन च्रत्amtंी सन्ट सय्टतीन गोद्रव्य क्रमाने ऑनिआ गोद्रव्य कट्रत्त το मैंतले कि 15 फ्ंद्या ओखए उरतै पंचग व्यातल प्रत्य ग्रव्य तीन दिवस गिवं शेवती तिन दिवस उपवास अशा प्रकार संवितले हे सर व व्रताजर प्रकार धर्मशास्थ्रा मदे प्राययस्चित मनून Radiash Ten Program बुद्ति साथी होज येतात त्यात इंद्रिय संयमनाजा मूलभूत हेतु अस्तो चसमंतायत नहीं पन्य योगसाधकाच वाप्ति तो अस्तो अर्था तरी अशी वृत पालवन संयमने प्राप्त होताच हे काई वेगल सांगावलागत नहीं प्रायस्चित मनुन व्रतस्त होताना असाया वस्था निरुपाय मनुन व्रतसेवन गडुशक पन्योगसाधकाच हे जे सेवन अस्तो ते स्वेच्छे न आत्मनिक्रहर्थ करिता होतास्त त्या मुले ते आत्मियते न केल जाता हां मुख्य भेई ध्यातिकानी लक्षाद गे नंत्रण कि वहां साहन्य प्राप्टकुरूम गणया चीड करता सत अरसाथ नियमांगत भे काईेंद्रियमन यांचा संयमार्थ अस्त हे सपस्ट है काउटनाधि आकारमउनाधि प्रकार ते शिद्धकरता त्या द्वारा हे जम्त है अपन सुर्वाति लाश्वात आपना आपर मौन अगरे त्याला सिद्धा करने अचाटी हाहार नियंत्रना अप्रकाराथ कें तमात्वाचास्थू अनि या पार्शी भूम्यवर क्रिया योगत अपाचा अपनी अच्वोड़ास्था विचार आठीकने करूया मझे आपले अपुल्या उपांगा कडे वालताईल करने क्रिया नियवांग टल्फ आने ख्रिया योगांग तर्फ या अच्वोड़ा पनी शुरुवादिला पायरा तो पुना आठीकने पाहन अथ्यंत्रना उपयोगत अठरेल महीं आपलाल तूलने न सुधा या विशिष्ट तपाच लक्षन है जास्त प्रकर्शान जानुए असे क्रियायोग अनुष्ठान योग्यता यहिनाचाडी प्राथमिक स्वरूपा मदे यमनियम अची परिपूर्ण ता अलेली अस्ते क्रियायोगी अस्तो वाकायेंद्रियान मदे नियमांग तपाचरना द्वारा बलधारना निग्रह सामर्थ्य योगीक जीवनाला लागनारा दिशेच निश्चित तथा मार्ग क्रमन होतास्ता जालेलास्ता योगाच अंतरंक साधने मदे वाक काई एंद्रियाद द्वारा उभकेल जानार प्रतिबंध जे काई जे प्रतिबंध असता ते जवल-जवल संपलेल असताथ अधाव जाले लास्ता तेसे अधाव जाले लास्ता तो प्रतिबंध काई डोकावत नाहीद योगाच बायांग अनुष्ठान बर्याच आउशी स्वाभाविक नैसर्गिक शुद्ध स्वरूपी हे होतास्ता नर्व्याज असखलित नर्मल स्वरूपी हें के अनुष्ठान बर्याप्त थे जह होतास्ता साध्यावस्थे मदे साध्यावस्थे मदे आतिरेक पना अस्तो अपना अतिरेक यस्तो अति उत्साह अस्तो आतिरेक यस्तो तो प्रकार याठिकानिन नस्तो साध्या अवस्थे मदे आसना प्यासा मदे अति उत्साह अति रेकता असेल तर त्या सैयम आन्न महत्वास है प्रानायामा सार्ख्या प्राधान्यत हा चैतिक बायांगा मदे निर्मल ओग निरवंचता सहजदा ही आली पैजे जोगसाधकाचा प्राणायाम अनुष्ठानाचा प्रकार्जवाए तो तेचा अनुभवसा दाखो तो कि त्या मदे सुसंगत तता अने विसंगत तता या तील पल्ला विस्तीर्ण खोल दरीनी व्यापत अस्टो मंजी सुसंगत प्राणायाम अने विसंगत प्राणाया मेंची दीर्ग दरी अस्टे एकार्था एकार्थान प्राणायामाला चित शुरुवातियला बरत असम्स्कुत अस्टा शान्त धर्मदेचा मदे नस्टो अने ते निष्ठेला एक श्ठे निष्ठे द्वारा ते एका ज़ खिर वरगाला यूँन प्राप्त धाल लास्थ शुसम्सकु जळलेलास्थ तापानी ते साथ अपल्या मदे जा अस्वाभाविक आसन प्राणायम क्रिया होता थे नई सवाभाविक आद यहद्ञादे याच करन तपे तामागे तपस्द नियमांग तप आसन प्राथमिक प्राणायाम याँ सग्रया कुष्टिएंधे तयात अंतरभा हो चुप नियमांग तपाम दे अने प्राणायाम आतकोन अंतरभात जे पाउनिया चाथी जो निक्रह सामर्थ यहाजी लागत ये लाकता क्षमता लाकते त्या साथी बर्यात आउशी मानसी असर तप क्रिया योगात केल जाता समाधी भावनार था क्लेशतन करनार था असा योग्यतेच ज्ञानम या तप हे त्या ठीकाने आचर लगात असता समस्कार सर्जना विशेई दक्षता पालली जाते समस्कार सर्जना विशेई दक्षता पालली जाते थोड़क्या तपस्वी होन्या साथी जे तप ते बायांगा सहित आचर लगाता प्रकार नियमांगी तप साथता अले गलक्षत तपस्वी होन्या साथी जे तप बायांगा सहीत कलने तो प्रकार अस्थो तो नियमांग तपा मदे अस्थो तपस्वी जे तप हे क्रिया योगातल तप धर्त नियमांग तप निग्रह आंट तप क्रिया योगातल तप निग्रह तर साधनेला पाया धर्त शचाबर करे नियमांग अपना अपना एक आण करआवी लगता तें करआवा लगता एक सोडावा लगता ।ें örtो प्रक्रीय योग अपना तैा खुष्टी केलिया जातात टैा कही घुष्टी जा कराई चासतात आत दा केलिया जातात स्वाभाविक ततने खुथ अस्तात आला करेकशाथ नियमांग सेवना मदे अपला तर्पमन निग्रह आक्षारावा लागटू तोसोी साधना अस्तिय अस्तिकानी शरीर प्रवर्द अन मनो प्रवर्वर्द ने सੰग्ला गोश्टि अस्तात पर्ण क्रिया योगा मदे त्या सग्ल्या स्वाभाविक असताथ नियमांगा मदे प्रयत्न सापेक्षत आसते त्या क्रिया योगा मदे प्रयत्न निरपेक्षत आसते प्रयत्न निरपेक्षते सग्ल्या गोष्टी स्वाभाविक पने पाल्या जाताथ तरह च्या आप्रकारे तपाँचा आपनब विचार याथी कानी सांगोपाँग कणा सांगोपाँग प्रहतन केला या ठीकाने एक महत्वाची गोष्ट शिवती सांगुन जावीशी वाटते कि योगसाधग जो अश्टांग सेवन करतस्तो अश्टांग मार्ग क्रमन करतस्तो त्याला इतर अंग त्याला पोशक असताथ ये तपसामर्थ्य ग्षमता प्राप्तकुरुन घेन्या चाथी इतर जी अंगतो पालतो आसन मना प्रानाया मना आहार विहार स्वाध्याय जब जबजाप्य ध्यान या सग्या योगिक जीवन प्रनाले मधे तपसामर्थ्या है सरजित केल जाता अलागलक्षत में तपक करने अचाथी थो तपकरतो असनी तपक होने चाथी या घुश्टी जाला भार अपार्ध्वच अठर्थ्य योगकदाने जबर्गस जस्त आशनौ असन सद्वाधन प्रानायाम साथनौ असनौ यह सखलीट पने केला न यूग सास्त्राला अनुस तप विशयक प्रखलनाज आपनी आधिकानी उपसम्वार करू शक्तु। द्यानंतरापन पुढलाजो नियमे स्वाद्ध्याय त्यागडे वलनारोत पन पुढलाप्रसंगे। क्रिश्नार पनमस्तो।